Hello dear students, welcome to all of you in Success Classes Technical Education. और मैं मोहम्मद अरशद आज आपके लिए एक और वन शॉट लेक्चर के लिए के साथ प्रेजेंट हूँ, और वह है यूनिट थर्ड का, Engineering Chemistry से रिलेटेड यूनिट थर्ड electrochemistry का वन शॉट लेक्चर लेकर आज के आपके सामने प्रेजेंट हूँ। देखिए, आपको दो वन शॉट लेक्चर पहले ही डिलीवर कर दिए जा चुके हैं, आपको ध्यान से आप देख लीजिएगा उसे और उसके नोट्स जितने भी है आप प्रिपेयर कर लें। तो आज का जो टारगेट रहेगा स्टूडेंट्स आज के लेक्चर का, वो है electrochemistry कंप्लीट यूनिट को आपको रिवाइज करा देंगे एक ही लेक्चर में। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स में जो क्वेश्चंस आए इंपॉर्टेंट इस यूनिट के से रिलेटेड, उस पर डिस्कशन करने जा रहे हैं और उसका कंप्लीट सॉल्यूशन आपके सामने प्रेजेंट करेंगे, राइट। तो स्टार्ट करते हैं आज का वन शॉट लेक्चर। देखिए, पहला ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये जो है लास्ट ईयर जो कि 2022-23 में सेमेस्टर सेकंड में ये क्वेश्चन आया है, और वह है सीमेंट। सीमेंट क्या है? देखिए, तीन लॉन्ग क्वेश्चन तो आने ही आने हैं हर एक यूनिट में से, जिसमें से सीमेंट इस यूनिट का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है। उसमें सेकंड टॉपिक आपका आता है कॉरोजन से related, corrosion electrochemical corrosion theory, वो भी इसे एक्सप्लेन करेंगे शॉर्ट में। और रस्टिंग ऑफ आयरन है, ठीक है, और इसमें एक शॉर्ट नोट्स पीओपी वगैरह का भी आ जाता है। तो setting and hardening of cement, cement को सेट कैसे होता है और हार्ड कैसे हो जाता है, और साथ साथ में केमिकल रिएक्शन वो सारी देनी है जो कि प्रोसेसिंग में इन्वॉल्व होती है। यानी कि सीमेंट बनाते वक्त जब सीमेंट की मैन्युफैक्चरिंग होती है तो कौन कौन सी केमिकल रिएक्शन इसमें पार्टिसिपेट करती है, इसमें इन्वॉल्व होती है, और सीमेंट कहते किसे हैं। तो ये कंप्लीट एक लॉन्ग क्वेश्चन बनता है सीमेंट का। तो सीमेंट क्या होता है स्टूडेंट? सीमेंट आप वैसे भी जानते ही हैं, सीमेंट क्या होता है, बाइंडिंग मटेरियल होता है, देखिए, ठीक है ना। मैसनरी वर्क यानी है कि <coughs> कंस्ट्रक्शन वर्क के लिए यूज होने वाला एक केमिकल है, केमिकल कह सकते हैं आप इसको। और इसमें जब वाटर को मिक्सअप करते हैं और वाटर को जैसे ही मिक्सअप करते हैं तो ये क्या बन जाता है, कुछ देर बाद में सेट और हार्ड बन जाता है, यानी कि सेटिंग होकर हार्ड बन जाता है। और ये ब्रिक्स यानी कि ईंटों को, पत्थर को, पेबल्स को, स्टोन्स को, इन सब को जोड़ने का काम करता है, ठीक है ना। इसको अधेयर कर देता है, चिपका देता है एक दूसरे के साथ में। तो सीमेंट क्या हो गया, सीमेंट को अगर केमिकली हम डिफाइन करें तो ये कैल्शियम सिलिकेट और एल्यूमिनेट का मिक्सचर होता है, ठीक है ना। कैल्शियम सिलिकेट और एल्यूमिनेट का मिक्सचर होता है, जिसमें एक बहुत ही लिटिल अमाउंट में लगभग 2 या 1% के करीब इसमें जिप्सम को ऐड किया जाता है। जिप्सम का रोल क्या होता है वो भी आपको एक्सप्लेन करेंगे। तो फटाफट स्टार्ट करते हैं। Cement is the calcium mixture of calcium silicate and aluminate. Calcium silicate और एल्यूमिनेट का मिक्सचर है क्या, सीमेंट।
और इसमें स्मॉल अमाउंट में जिप्सम ऐड किया जाता है, जैसे कि आपको बोर्ड पर बिल्कुल क्लियरली डिफाइन मेंशन है कि कैल्शियम सिलिकेट और कैल्शियम एल्यूमिनेट का मिक्सचर होता है और स्मॉल अमाउंट में इसमें जिप्सम ऐड होता है। Cement is the binding material, binding यानी कि चीज़ों जो मेजनी मटेरियल जो होती है उनको जोड़ने का, उनको अधेयर करने का काम करता है। बिल्डिंग ब्लॉक मटेरियल है, तो बाइंडिंग मटेरियल है use for binding bricks, bricks को, ईंटों को जोड़ने में, ग्रेवल्स को, टाइल्स को, पत्थर के छोटे छोटे टुकड़ों को वगैरह वगैरह, इनको जोड़ने के लिए, या <coughs> प्लास्टरिंग ऑफ वॉल, दीवारों पर प्लास्टर करने के लिए काम में आता है, ठीक है ना। Most commonly use cement is Portland cement. इसमें से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो सीमेंट आता है वो पोर्टलैंड सीमेंट होता है। अब इसकी बात करते हैं कंपोजिशन की। <coughs> देखिए कंपोजिशन क्या है सीमेंट के अंदर, आखिर ऐसे कौन से कंपोजिशन एलिमेंट्स होते हैं जो कि सीमेंट को बनाते हैं, ठीक है ना। सीमेंट में जो कंपोजिशन होती है, देखिए <coughs> जो इसके एलिमेंट्स है, तो देखिए कैल्शियम सिलिकेट और एल्यूमिनेट का तो मिक्सचर है ही है सीमेंट, इसके अंदर कैल्शियम सिलिकेट और एल्यूमिनेट होता है। जो कंपोजिशन एलिमेंट्स होते हैं वो आपस में रिएक्शन करते हैं, कैल्शियम सिलिकेट और एल्यूमिनेट बना देते हैं। लेकिन कंपोजिशन क्या है इसकी, तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट इसमें आता है कैल्शियम ऑक्साइड, जो कि 50 से 60% या 50 to 60% calcium oxide होता है। 2 मार्क्स में हमेशा आता है question, write the composition of the cement. तो सीमेंट में पहली कंपोजिशन जो एलिमेंट्स आता है, जो मटेरियल आता है वो कैल्शियम ऑक्साइड है, जो कि 50 to 60% होता है। सिलिका SiO2 जो कि 20 से 25%, ये दोनों ही जो मटेरियल है इसमें कंपोजिशन एलिमेंट्स ये इंपॉर्टेंट है। एक जो इसके रॉ मटेरियल्स होते हैं उसमें से ही निकल कर आते हैं और फिर उसकी रिएक्शन होती है तो ये कैल्शियम सिलिकेट और एल्यूमिनेट बन जाता है, ठीक है ना। फिर है एल्यूमिना Al2O3, ये 5 to 10% होता है। मैग्नीशियम ऑक्साइड 2 से 3% होता है। फेरिक ऑक्साइड Fe2O3 1 से 2% होता है। इसी तरह से सल्फर ट्राईऑक्साइड जो होता है 1 to 2% होता है। <coughs> अच्छा, इसमें जो रॉ मटेरियल की बात करें, <coughs> रॉ मटेरियल का मतलब क्या होता है स्टूडेंट? रॉ मटेरियल का मतलब है कि सीमेंट को के बनाने के लिए कच्चा माल कौन सा यूज करेंगे। कच्चा माल यानी कि वो मटेरियल जो बेसिक मटेरियल है सीमेंट को बनाने के लिए वो कौन कौन से हैं, तो उसमें एक तो है लाइमस्टोन और दूसरा होता है क्ले, और दोनों ही बहुत ही सस्ते होते हैं, ठीक है ना। नेचुरल प्रोडक्ट होते हैं, नेचुरल केमिकल से, नेचुरल मटेरियल है, आसानी से मिल जाते हैं। तो लाइमस्टोन और क्ले होता है। इसी तरह से ये सस्ते भी होते हैं इसी, और ये बहुत ही इकोनॉमिकली ये इंडस्ट्री होती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, और इसका मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में जो खर्चा आता है वो बहुत कम आता है, लेकिन सीमेंट बिकता है अच्छा खासी अमाउंट में, और इसमें जो स्मॉल अमाउंट में जिप्सम मिला होता है। तो रॉ मटेरियल की बात हो गई, लाइमस्टोन हो गया, क्ले हो गया, जिप्सम हो गया, राइट। मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट करते हैं इसकी सीमेंट की, कि सीमेंट बनता कैसे है। तो सीमेंट को बनाने के लिए देखिए इसमें जो मेन जो इसमें एपरेटस या इसमें मशीन यूज होती है वो है रोटेरी किल्न। एक भट्टी होती है जो कि रोटर होता है, इसके अंदर लगा हुआ रोटर होता है ना, जैसे कि सीमेंट और गारे को मिलाने के लिए आपने देखा होगा बिल्डिंग ब्लॉक मटेरियल की साइट्स पर जहां पर मैसनरी वर्क हो रहा है तो वहां पर एक रोटर लगा होता है, उसमें सारा कंक्रीट मटेरियल डाल दिया जाता है और फिर उसको घुमाते रहते हैं और फिर अच्छी तरह से मिक्सअप करने के लिए काम में आता है। इसी तरह से इसमें एक किल्न होती है, एक भट्टी होती है, इसका टेम्परेचर बहुत हाई होता है, लगभग 400 से लेकर 2000 डिग्री सेंटीग्रेड तक इसका टेम्परेचर होता है, 2500 सेंटीग्रेड तक भी हो जाता है इसका टेम्परेचर। तो ये एक रोटरी किल्न होती है, उसके अंदर टेम्परेचर जो होता है 400 डिग्री सेंटीग्रेड से 2000 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है इसका। और इसमें जो रॉ मटेरियल यूज होते हैं वो होते हैं क्ले, लाइमस्टोन और clay with small amount of gypsum. तो ये तीन ही चीजें इसमें मेनली होती है, वैसे दो ही चीज इसमें मेन होती है सीमेंट बनाने के लिए, लाइमस्टोन और क्ले, ठीक है ना, लाइमस्टोन और क्ले। और इस रोटरी किल्न जो होती है इसके अंदर तीन पार्ट होते हैं, तीन रोटर होते हैं, और ये तीन पार्ट क्या होते हैं, इनका हर एक पार्ट का अलग अलग वर्क फंक्शन होता है। तो देख लेते हैं रोटरी किल्न कैसी होगी, इसका स्ट्रक्चर कैसा होगा, इसका डायग्राम कैसा होगा। बहुत ही शॉर्ट में डिस्क्रिप्शन आपको बतानी है रोटरी किल्न में क्या क्या चीजें होती है। तो रोटरी किल्न जो कि सीमेंट बनाने के लिए यूज होने वाली एक भट्टी है, इसके अंदर क्या क्या चीजें होती है तो बहुत ध्यान से देखिए स्टूडेंट्स। इसमें एक रोटर होता है, एक सिलिंड्रिकल पाइप होता है जिसको रोटर कहते हैं। इसके तीन पार्ट होते हैं, इसके थ्री पार्ट होते हैं। जो अपर <coughs> पार्ट होता है ये वाला, <coughs> जिसका टेम्परेचर बहुत ही कम होता है in comparison to the other part, और इसके ठीक नीचे वाला सेकंड पार्ट जिसको कहते हैं middle part of the rotary kiln, और एक होता है थर्ड पार्ट जिसको कहते हैं लोअर एंड या lower chamber of the rotary kiln. तो इसके तीन पार्ट होते हैं इस सिलिंड्रिकल पाइप के, और ये तीनों क्या होते हैं, रोटर होते हैं। रोटर का मतलब होता है घूमने वाले होते हैं। इसके अंदर सबसे ऊपर वाले जो पार्ट होता है उसके अंदर यहां से डाल दिया जाता है सारा रॉ मटेरियल, ठीक है ना। रॉ मटेरियल को इसके अंदर इंट्रोड्यूस करा देते हैं। टेम्परेचर इसका बिल्कुल डिफरेंट होता है हर एक पार्ट का। ये वाला जो पहला वाला पार्ट है जिसको कहते हैं अपर एंड या upper chamber, 400 degree centigrade temperature होता है और इसका अराउंड 1000 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर होता है। और यहां पर इसका टेम्परेचर जो होता है वो होता है लगभग 1600 यानी कि 1600 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर। अब ये रोटेरी किल्न जो होती है, रोटर जो होते हैं, ये कनेक्टेड होते हैं एक और चैम्बर से, और उस चैम्बर को एक और पार्ट होता है इस रोटरी किल्न का, वो क्या होता है स्टूडेंट्स, वो होता है एक, देखिए यहां से इसमें जो इंट्रोड्यूस किया जाता है पल्वराइज कोल, कोल को यहां से इंट्रोड्यूस किया जाता है कोल। और इस कोल का क्या काम होता है स्टूडेंट्स, ये कोल जो होता है कोल गैस प्रोड्यूस करता है, ठीक है ना। पल्वराइज कोल को इंट्रोड्यूस किया जाता है और यहां से इस पर लगा होता है एक क्या, हीटर, हीटर लगा होता है। इस हीटर का काम ये होता है स्टूडेंट, जब ये फैन लगे होते हैं इसमें और हॉट एयर इसके अंदर ब्लो की जाती है इसके अंदर, तो हॉट एयर जो इसके अंदर डाली जाती है, यहां से कोल, पल्वराइज कोल को इंट्रोड्यूस किया जाता है, पल्वराइज कोल इसके अंदर डाला जाता है। कोल जैसे इसमें डाल जाती है, यहां से कोल गैस, जो हॉट एयर जो होती है, हॉट एयर कोल के साथ में रिएक्शन करके कोल गैस बना देती है। कोल गैस यानी कि कोल फ्लेम, ये जलती हुई आगे निकलती है और जब जलती हुई आगे निकलती है तो इसका टेम्परेचर 1600 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है इसका। और जैसे जैसे ये आग आगे निकलती है, फ्लेम आगे निकलती है, तो सबसे लास्ट वाला जो चैम्बर होता है उसका टेम्परेचर जो होता है 400 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाता है, ठीक है ना। अब इसको और अच्छी तरह से समझने के लिए कंप्लीट करते हैं इसके डायग्राम को हम। यहां से सीमेंट का जो हॉट मास होता है वो सीमेंट बनके यहां निकल कर आता है स्टूडेंट्स, और इस वाले पार्ट्स में क्या होता है, इस वाले पार्ट में यहां पर एक बॉल मिल लगा दी जाती है। बॉल मिल का मतलब होता है इसको जो सीमेंट का जो हॉट मास होता है, यहां से कूल एयर, ठंडी हवा यहां पर फेंकी जाती है, जो कि सीमेंट के मटेरियल को, जो कि बहुत ही गर्म होता है, उसको ठंडा करती हुई आगे निकल जाती है। और ये इस एरिया में सीमेंट आपको मिल जाता है, ठीक है ना। अब इसको पार्ट क्या क्या है इस रोटरी किल्न के, तो ये क्या होता है, हॉट एयर यानी कि इलेक्ट्रिकल फैन होता है, इलेक्ट्रिकल फैन जो कि बहुत तेजी से हॉट एयर को फेंकता है, गर्म हवा को, ठीक है ना। इसमें हीटर लगे होते हैं, हीटिंग इलेक्ट्रिकल फैन, ये रोटर होता है, इसे कहते हैं upper chamber. This one is the upper chamber and this one is the middle chamber and this one is the lower chamber, lower chamber. और ये मटेरियल जो होता है यहाँ पास करा दिया जाता है, ठीक है ना। यहाँ से हॉट मास जो बनकर निकलता है वो फिर यहाँ की तरफ आता है, यहाँ से कूल एयर, ठंडी हवा आती है जो कि इस मटेरियल को ठंडा कर देती है, और वो फिर इधर आगे पास होता है, इधर आता है तो इसमें बॉल मिल लगी हुई होती है। बॉल मिल का मतलब होता है सीमेंट के मटेरियल को बहुत ग्राइंड, बारीक पीसने के लिए। फिर ये इधर जाके जिप्सम इसके अंदर ऐड कर दिया जाता है, बॉल मिल में पीसने के बाद में जिप्सम इसमें मिला दिया जाता है और यहाँ पर सीमेंट आपको आसानी से मिल जाता है। तो ये रोटरी किल्न का एक डायग्राम हो गया, स्कीमेटिक डायग्राम हो गया, जिसमें रॉ मटेरियल जो होता है, रॉ मटेरियल पहला है लाइम स्टोन और सेकंड रॉ मटेरियल है क्या चीज है, clay, clay and lime stone. तो यहां से रॉ मटेरियल को इंट्रोड्यूस कर दिया जाता है इसमें, रोटरी किल्न में। रॉ मटेरियल को अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेते हैं, पीस लेते हैं। तो देखिए इसकी मैन्युफैक्चरिंग क्या है, रॉ मटेरियल को, इन दोनों मटेरियल को ग्राइंड करते हैं, पहले ग्राइंड फाइनली, ठीक है ना, और इसको फिर वॉश कर देते हैं। Then wash, grind करने के बाद में इसको अच्छी तरह से वॉश कर देते हैं। वॉश करने के बाद में इसमें ऐड कर देते हैं वाटर, ठीक है ना, क्ले प्लस लाइम स्टोन को बारीक पीस के इसको वॉश कर दिया जाता है और इसमें वाटर को मिक्स कर देते हैं। और जब वाटर को मिक्स कर देते हैं तो ये बन जाता है पूरा मटेरियल क्या, स्लरी। तो स्लरी को यहां से इसमें फेंक दिया जाता है, ठीक है ना। स्लरी क्योंकि मॉइस्चर होता है, उसमें पानी बहुत होता है, यहां से हॉट एयर जाती है तो स्लरी क्या हो जाती है, सूख जाती है। फिर इसको इस वाले चैम्बर में, मिडिल चैम्बर में फेंक दिया जाता है। मिडिल चैम्बर का काम क्या होता है, इसमें जो लाइम स्टोन है, ये जो लाइम स्टोन होता है ये देता है कैल्शियम ऑक्साइड, कैल्शियम ऑक्साइड में डिवाइड हो जाता है। फिर वो मटेरियल को इधर फेंक दिया जाता है। लोअर चैम्बर का काम बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स। लोअर चैम्बर का काम क्या होता है, लोअर चैम्बर में जो क्ले होती है ये डिवाइड हो जाती है। ये डिवाइड होने के बाद में अलग अलग चीजें देती है, जैसे कि सिलिका इसके अंदर से निकलता है, एल्यूमिना इसके अंदर से निकलता है, ठीक है ना, मैग्नीशियम ऑक्साइड इसमें से निकलता है, Fe2O3 निकलता है। कैल्शियम ऑक्साइड तो यहां से मिल गया था और बाकी मटेरियल यहां से मिल जाते हैं। और यहां पर सारी केमिकल रिएक्शन परफॉर्म होती है। Silica, calcium oxide, silica, alumina, magnesium oxide, iron oxide से मिलकर सीमेंट क्लिंकर बना देता है। कैल्शियम ऑक्साइड, कैल्शियम सिलिकेट और कैल्शियम एल्यूमिनेट का मिक्सचर बन जाता है और वो कैल्शियम, वो मिक्सचर यहाँ इंट्रोड्यूस, यहाँ पास करा दिया जाता है, ठीक है ना। वो हॉट मिक्सचर यहाँ आता है, यहाँ आने के बाद में कूल एयर यहाँ से फेंकी जाती है, उसको ठंडा कर देती है और फिर बॉल मिल के अंदर इसको पहुंचा दिया जाता है, वहां पर जिप्सम को ऐड कर दिया जाता है और फिर इस वाले एंड से सीमेंट हमें मिल जाता है। तो ये सिंपल सी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस हो गई सीमेंट की, जो कि I hope आपको समझ में आ गई होगी। अपर चैम्बर का क्या क्या काम है, मिडिल चैम्बर का क्या क्या काम है। अपर चैम्बर में स्लरी को इंट्रोड्यूस किया जाता है, लाइमस्टोन और क्ले और वाटर के साथ में गारा बना दिया जाता है, ठीक है ना, अपर चैम्बर में मिला दिया जाता है। इसका टेम्परेचर 400 डिग्री सेंटीग्रेड होता है स्टूडेंट्स, <coughs> जिसमें सारे वाटर जो होती है वो क्या होता है, स्लरी में से बाहर हो जाता है। मिडिल चैम्बर का काम क्या होता है, इसमें <coughs> इसका जो टेम्परेचर होता है मिडिल चैम्बर का वो होता है 1000 डिग्री सेंटीग्रेड, और इस चैम्बर में मॉइस्चर फ्रीड जो मटेरियल होता है वो बाहर पहुंचा दिया जाता है। क्ले और लाइम स्टोन एंटर होते हैं इसके अंदर, और लाइम स्टोन इसमें टूट के कैल्शियम ऑक्साइड में डिवाइड हो जाता है सेकंड चैम्बर में, ठीक है ना। लोअर चैम्बर में क्या होता है, जिसका टेम्परेचर 1600 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, और इस चैम्बर में जो क्ले होती है वो डिवाइड हो जाती है। वो क्ले किस में डिवाइड हो जाती है, मैग्नीशियम सिलिका में डिवाइड होती है। मैग्नीशियम ऑक्साइड, आयरन ऑक्साइड, जैसा कि मैंने अभी बताया, वो सारी चीजें जो होती है कैल्शियम ऑक्साइड उससे रिएक्शन करता है तो सिलिका में डिवाइड हो जाती है क्ले, एल्यूमिनियम में, आयरन ऑक्साइड में, ठीक है ना, इसमें डिवाइड हो जाती है। और कैल्शियम ऑक्साइड इन सबसे रिएक्शन करने के बाद में कैल्शियम सिलिकेट और एल्यूमिनेट बना देता है, और इसे ही कहते हैं हॉट मास होता है, बहुत ज्यादा गर्म होता है, इसी को कहते हैं सीमेंट क्लिंकर, ठीक है। तो ये इसका डायग्राम हो गया स्टूडेंट्स। अब इसकी केमिकल रिएक्शन प्रोसेसिंग के टाइम में कौन कौन सी केमिकल रिएक्शन होगी स्टूडेंट्स, तो प्रोसेसिंग बहुत ही सिंपल सी चीज है। देखिए जो मिडिल चैम्बर है उसमें कैल्शियम ऑक्साइड मिला था, लोअर चैम्बर में जाकर कैल्शियम ऑक्साइड जो है सिलिका, एल्यूमिना और आयरन ऑक्साइड से रिएक्शन कर देता है, और कैल्शियम ऑक्साइड सिलिका के साथ में, एल्यूमिना के साथ में और आयरन ऑक्साइड के साथ में मिलके उनसे केमिकल रिएक्शन करता है और फिर एक हॉट मिक्सचर बना लेता है, that is called the cement clinker. तो पहली रिएक्शन को ध्यान से समझते हैं स्टूडेंट्स। देखिए लाइम स्टोन डिवाइड हुआ, कैल्शियम ऑक्साइड दिया उसने, ठीक है ना, कैल्शियम ऑक्साइड, ये सारी इंसिडेंट जो होगा वो थर्ड चैम्बर में होगा, यानी कि जिसका टेम्परेचर 1600 डिग्री सेंटीग्रेड था, यानी कि इस इस वाले चैम्बर में ये सारी केमिकल रिएक्शन होगी और यहाँ पर कैल्शियम ऑक्साइड जो है क्ले के कंपोनेंट से रिएक्शन करेगा और सारी रिएक्शन परफॉर्म होगी। तो देखिए पहली चीज क्या होती है, डाई कैल्शियम ऑक्साइड यानी कि 2 कैल्शियम ऑक्साइड जो है सिलिका SiO2 के साथ में रिएक्शन करेगा और बना देता है क्या, ये सिलिका जो है इसके साथ में ऐड हो जाता है, ठीक है ना। और 2CaOSiO2 यानी कि कैल्शियम ऑक्साइड जो है सिलिका के साथ में रिएक्शन करके डाई कैल्शियम सिलिकेट बना देगा। डाई कैल्शियम सिलिकेट क्यों है? क्योंकि कैल्शियम सिलिकेट, कैल्शियम ऑक्साइड का जो मॉलिक्यूल के जो नंबर है वो कितने हैं, 2 है, इसलिए इसको हम डाई कैल्शियम सिलिकेट और इसको शॉर्ट में C2S लिख देंगे हम, ठीक है ना, समझने के लिए, ताकि आगे आसानी से समझ सके, इतना बड़ा केमिकल फार्मूला ना लिख के हम C2S लिख देंगे। C2 का मतलब हो गया डाई कैल्शियम और S का मतलब हो गया सिलिकेट, तो डाई कैल्शियम सिलिकेट बन गया। अब 3 मॉलिक्यूल कैल्शियम ऑक्साइड के सिलिका से रिएक्शन करेंगे स्टूडेंट, सिलिका से रिएक्शन करके ये आपस में जुड़ जाएंगे और ट्राई कैल्शियम सिलिकेट बन जाएगा, यानी कि 3CaO और SiO2 और ये बन जाएगा ट्राई कैल्शियम सिलिकेट। इसको शॉर्ट में हम क्या कह देंगे, C3S। C3 का मतलब हो गया ट्राई कैल्शियम और S का मतलब हो गया सिलिकेट। अब चौथी केमिकल रिएक्शन क्या होगी, 3 कैल्शियम ऑक्साइड के मॉलिक्यूल जो होंगे, 3 कैल्शियम ऑक्साइड के मॉलिक्यूल जो होंगे एल्यूमिना के साथ में रिएक्शन करेंगे और ये बन जाएगा tri calcium aluminate, 3CaOL2O3 tri calcium aluminate बन जाएगा और इसको शॉर्ट में C3A लिख देंगे। C3 का मतलब हो गया ट्राई कैल्शियम और A का मतलब हो गया एल्यूमिनेट। और चौथी इंपॉर्टेंट जो केमिकल रिएक्शन होगी वो 4 कैल्शियम ऑक्साइड के मॉलिक्यूल एक एल्यूमिना और एक आयरन ऑक्साइड के साथ में ऐड हो जाएंगे और ये बन जाएगा 4CaO.Al2O3.Fe2O3, यानी कि टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरिट। टेट्रा का मतलब हो गया 4, ठीक है ना, और इसको शॉर्ट में हम C4AF कह देंगे, यानी कि C4AF का मतलब हो गया टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरिट, ठीक है ना। तो ये चारों केमिकल रिएक्शन इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, और इसमें आपने देखा कि सब में क्या हुआ, कैल्शियम सिलिकेट बना और एल्यूमिनेट बना, ठीक है ना। कैल्शियम सिलिकेट और एल्यूमिनेट का मिक्सचर, ये जो हॉट मास होता है that is called the cement clinker, ये सीमेंट क्लिंकर होता है। Hot mass of C2S, C2S di calcium silicate, C3S tri calcium silicate, C3A tri calcium aluminate and C4AF का मतलब हो गया टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनोफेरिट। इनका जो मिक्सचर होता है ना, ये सब आपस में मिक्सअप हो जाते हैं। कौन से चैम्बर में स्टूडेंट्स, यहां वाले चैम्बर में ये सारे सी जो मिक्सअप हो जाते हैं, कौन कौन से होते हैं, C2S हो गया, C3S हो गया, C3A हो गया और C4AF, इन सब का मिक्सचर होगा, इसे कहते हैं सीमेंट क्लिंकर।
Is said to be cement clinker which is air cooled, जिसको ठंडा कर दिया जाता है, एंड ग्राइंड फाइनली, और इसको बारीक पीस लिया जाता है, जिप्सम इसमें मिला दिया जाता है। Thus the last product obtained is said to be cement, और जो लास्ट में आपको मिलता है उसे कह देते हैं सीमेंट, ठीक है ना। अब इसकी सेटिंग और हार्डनिंग इक्वेशन समझते हैं, सेट कैसे होता है। देखिए सीमेंट में जब पानी मिलाते हैं तो ये क्या बन जाता है, सेट हो जाता है और हार्ड मास बन जाता है। और इसको ये क्या करता है, अधेरिंग प्रॉपर्टी शो करता है, ब्रिक्स है, पेबल्स है, टाइल्स है, स्टोन्स है, इन सबको चिपकाने का काम करता है। तो बाइंडिंग मटेरियल है सीमेंट एंड सेटिंग और हार्डनिंग सीमेंट क्या होती है, प्रोसेसिंग इक्वेशंस आपको बता दिया। अब सेटिंग और हार्डनिंग इक्वेशंस पर बात आती है। देखिए सीमेंट जो है, when water mix into the cement, जब पानी मिला दिया जाता है सीमेंट में, has the property of setting and hardening, ये सेटिंग और हार्डनिंग प्रॉपर्टी को शो करता है। To a solid mass, hard mass बन जाता है, सॉलिड मास बन जाता है। एंड बाइंड ब्रिक्स, ईंटों को चिपका देता है, कंक्रीट और सैंड्स, पेबल्स और टाइल्स वगैरह को चिपका देता है। The main setting and hardening reaction are as following. दो तरह की इसमें केमिकल रिएक्शन ये परफॉर्म करता है सीमेंट। पहला तो है क्या करता है कि सीमेंट जो है हाइड्रेशन रिएक्शन को शो करता है। जब भी हाइड्रेशन रिएक्शन आप लिखेंगे तो वाटर जो है उसके कैल्शियम सिलिकेट या एल्यूमिनेट के साथ में क्या होता है, ऐड हो जाता है, यानी कि चिपक जाता है और कॉम्प्लेक्स बना लेता है। और कॉम्प्लेक्स बनाने के बाद में कोलाइडल जेल बना लेता है, और ये कोलाइडल जेल किसका काम करता है, चीजों को चिपकाने का काम करता है। तो एक तो होता है हाइड्रेशन, हाइड्रेशन रिएक्शन होती है जिसमें कॉम्प्लेक्स बनता है, वाटर के साथ में ये जुड़ जाता है और कोलाइडल जेल बना देता है। और एक होता है हाइड्रोलाइसिस। हाइड्रोलाइसिस में क्या होता है, सीमेंट के जो कंपोजिशन एलिमेंट्स होते हैं, यानी कि जो मेन जो सीमेंट के अंदर मटेरियल प्रेजेंट होते हैं कैल्शियम सिलिकेट एंड एल्यूमिनेट, वो क्या होता है, टूट जाता है, डिवाइड हो जाता है। टूटने के बाद में क्या होता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड में टूट जाता है। और ये क्या काम करता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट का रोल प्ले करता है। एक का काम कैल्शियम ऑक्साइड और कैल्शियम मैग्नीशियम एल्यूमिनियम, जो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है, इसमें एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड आएगा स्टूडेंट्स, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड AlOH whole thrice, ये मटेरियल बनता है स्टूडेंट्स में, राइट। <coughs> हाइड्रोलाइसिस में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड बनेगा, और इन दोनों मटेरियल का काम क्या होगा, इन दोनों मटेरियल का काम ये होगा स्टूडेंट्स कि एक तो जब सीमेंट सेट होता है ना तो दरारें आ जाती है, दरारों को फिल करने का काम करता है, और एक जो होता है चीजों को चिपकाने का काम करता है। तो कैल्शियम ऑक्साइड जो है दरारों को फिल करेगा और एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड क्या होगा, जेल का काम करेगा, वो चिपका देता है चीजों को।
तो दोनों तरह की केमिकल रिएक्शन को स्टडी करते हैं हम। इसमें क्या क्या चीजें बनी थी, देखिए सीमेंट के अंदर क्या क्या था। एक तो था C2S di calcium silicate, एक था C3S tri calcium silicate, एक था C3A tri calcium aluminate, और एक था C4AF tetra calcium alumina ferrite. तो किसका क्या होता है, पानी इसके अंदर साथ में मिला देते तो ये क्या बन जाता है, हार्ड बन जाता है। अब सीमेंट के अंदर ये सारी चीजें हैं। देखिए 5 केमिकल रिएक्शन इसमें सेटिंग और हार्डनिंग की है। अब वन बाय वन इसको स्टडी करते हैं। पहली चीज, पहला डाई कैल्शियम सिलिकेट का क्या होगा। देखिए डाई कैल्शियम सिलिकेट जब सीमेंट में पानी मिला देते हैं तो डाई कैल्शियम सिलिकेट एक्टिव होता है, और वो डाई कैल्शियम सिलिकेट एक्टिव होगा, वाटर के एक्स मॉलिक्यूल के साथ में कॉम्प्लेक्स बना लेगा, यानी कि एक्स मॉलिक्यूल हाइड्रेशन रिएक्शन होगी। हाइड्रेशन में क्या होगा, कॉम्प्लेक्स बनेगा, कोलाइडल जेल बनकर तैयार हो जाएगा। कोलाइडल जेल जो क्या काम करता है, चीजों को चिपकाने का काम करता है। तो एक्स मॉलिक्यूल ऑफ वाटर यानी कि XH2O इस कैल्शियम ऑक्साइड यानी कि C2S से मिल जाता है, जुड़ जाता है, कॉम्प्लेक्स बना लेता है और ये बन जाता है 2CaOSiO2.XH2O, यानी कि हाइड्रेटेड कोलाइडल जेल बन जाता है। तो इसका क्या बनेगा, C2S का कोलाइडल जेल बन जाएगा। अब बारी आती है C3S, ये भी सीमेंट के अंदर प्रेजेंट होगा, ट्राई कैल्शियम सिलिकेट। तो ट्राई कैल्शियम सिलिकेट C3S का होता है हाइड्रोलाइसिस, ये ध्यान रखना होगा आपको। और हाइड्रोलाइसिस जब भी होगा तो क्या होगा, ये टूट जाएगा, ये टूटने के बाद में कैल्शियम ऑक्साइड में, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में डिवाइड हो जाएगा। तो ट्राई कैल्शियम सिलिकेट का फॉर्मूला क्या हो गया, C3CaOSiO2, ठीक है ना, ट्राई कैल्शियम सिलिकेट C3S, ये वाटर के साथ में ऐड होगा, वाटर के एक मॉलिक्यूल के साथ में ऐड होगा, ये क्या होगा, ये टूट जाएगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में टूटेगा और इसमें से डाई कैल्शियम सिलिकेट बनकर तैयार हो जाएगा, यानी कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनकर तैयार हो जाता है। यानी कि ओवरऑल हम देखें तो सेकंड रिएक्शन में ट्राई कैल्शियम सिलिकेट का हाइड्रोलाइसिस होता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनकर तैयार होता है और एक मॉलिक्यूल जो होगा डाई कैल्शियम सिलिकेट का भी बनेगा। फिर डाई कैल्शियम सिलिकेट फिर दोबारा से इसका क्या बन जाएगा, हाइड्रेशन स्टार्ट हो जाएगा, फिर ये भी क्या बन जाता है, हाइड्रेटेड कोलाइडल जेल में कन्वर्ट हो जाता है। अब तीसरी रिएक्शन क्या होगी, देखिए इसका हो गया C2S का क्या हुआ, हाइड्रेशन हो गया, ये कोलाइडल जेल बना लेगा। C3S का क्या हुआ, हाइड्रोलाइसिस हुआ, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में डिवाइड हो गया और डाई कैल्शियम सिलिकेट में कन्वर्ट हो जाता है, जो कि फिर उसका हाइड्रेशन हो जाता है। अब तीसरे की बारी आती है C3A, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, ये C3A जो है ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट, ये बहुत तेजी से रिएक्शन करता है सीमेंट के अंदर। एक्चुअली क्या होता है, पानी डालते ही ये बहुत तेजी से क्विक रिएक्शन करता है, फास्ट रिएक्शन करता है, और इस फास्ट रिएक्शन को रोकने के लिए ही जिप्सम को इसमें मिला दिया जाता है। देखिए जब बहुत तेजी से केमिकल रिएक्शन होती है, पानी जैसे डालेंगे एकदम तेजी से सेटिंग होने लगती है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है, हीट बाहर आती है तो क्या होता है, बहुत तेजी से रिएक्शन जब होती है तो सीमेंट जब सेट होता है तो दरारें आ जाती है उसके अंदर, यानी क्रैक्स आ जाती है। इस क्रैक्स को रोकने के लिए क्या करना पड़ेगा, इस केमिकल रिएक्शन को जो तीसरी होने वाली है यानी कि C3A वाली ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट की, इसको थोड़ा स्लो करना पड़ेगा ताकि केमिकल रिएक्शन धीरे धीरे हो, और धीरे धीरे होने के बाद में क्या होगा, सेटिंग आसानी से हो जाए, यानी कि क्विक सेटिंग ना हो। तो इसके लिए इसमें जिप्सम को मिला दिया जाता है। अब ये वाली अगर मान लो जिप्सम नहीं मिलाया तो ये वाटर के साथ में ऐड होके क्या बनाएगा, तो देखिए ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट का काम क्या है, ये हाइड्रेशन और हाइड्रोलाइसिस दोनों ही करता है, दोनों केमिकल रिएक्शन करेगा। हाइड्रेशन जब करेगा तो इसका मतलब क्या हो गया, सिंपल सी चीज है, ये 6 वाटर के मॉलिक्यूल को टारगेट करेगा, C3A जो है 6 मॉलिक्यूल ऑफ वाटर को टारगेट करेगा, इसके साथ में ऐड होकर कोलाइडल जेल बना लेगा, colloidal gel, hydrated colloidal gel बना लेगा। और चौथी केमिकल रिएक्शन क्या होगी, हाइड्रोलाइसिस की होगी। इसकी चौथी केमिकल रिएक्शन क्या होगी, इसका हाइड्रोलाइसिस होगा, पार्शियल हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा C3A का, ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट का, और ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड में टूट जाएगा, ठीक है ना। तो पार्शियल हाइड्रोक्साइड, इसके हाइड्रोलाइसिस रिएक्शन होती है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड में ये डिवाइड हो जाता है। और ये क्या काम करते हैं, ये काम करते हैं जो क्रैक्स को और चीजों को चिपकाने के लिए और क्रैक्स को फिल करने के लिए। तो ये केमिकल, दोनों ही केमिकल रिएक्शन तीसरी और चौथी बहुत फास्ट होती है स्टूडेंट्स, ठीक है ना। इसको और एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगी, इसको स्लो करने के लिए इसमें जिप्सम को ऐड किया जाता है। और लास्ट वाली केमिकल रिएक्शन क्या है, देखिए लास्ट वाला कौन सा प्रोडक्ट बचा है, C4AF। इसका क्या होगा, इसका क्या होता है, इसका होता है hydration, hydration of tetra calcium aluminoferrite. जब इसका हाइड्रेशन होगा तो क्या होगा, 6 वाटर मॉलिक्यूल जो है इसके साथ में जुड़ जाएंगे, लेकिन जुड़ते तो है ही है, tri calcium aluminate, tetra tri calcium aluminate बनेगा, यानी कि C3A बनेगा, और साथ साथ में CaOFe2O3, calcium oxide और Fe2O3 इसमें निकल कर आता है। देखिए इसमें CaO, एक CaO बाहर निकाल दीजिए और इसके साथ में Fe2O3 बाहर निकाल दीजिए, बचा 3CaOAl2O3, 3CaOAl2O3, और इसमें 6 वाटर मॉलिक्यूल इसमें जुड़ जाएंगे, ठीक है ना, और CaOFe2O3 बाहर निकल जाएगा, तो कोलाइडल जेल बनकर तैयार हो जाता है। इस तरह से ये 5 केमिकल रिएक्शन इसमें पार्टिसिपेट करेगी, जो कि सेटिंग और हार्डनिंग की केमिकल रिएक्शन होगी। रोल ऑफ the gypsum क्या हो गया, जिप्सम का मेन रोल क्या हो गया स्टूडेंट, जिप्सम स्लो डाउन कर देता है सेटिंग और हार्डनिंग के प्रोसेस को, धीमा कर देता है ताकि क्रैक्स या दरारें ना आए और सीमेंट आसानी से चीजों को चिपका ले, और स्लो डाउन कर देता है the fast reaction of C3A tri calcium aluminate की विद वाटर, वाटर के साथ में ये जो केमिकल रिएक्शन होती है ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट की, जैसा मैंने अभी बताई, तीसरी और चौथी केमिकल रिएक्शन इसको स्लो डाउन कर देता है जिप्सम को। Gypsum combined with C3A, actual में क्या होता है, जिप्सम क्या होता है, या ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट के साथ में ऑलरेडी पहले से ही कंबाइन हो जाता है, उसके साथ में केमिकल रिएक्शन कर लेता है, और जब वाटर इसमें मिलाते हैं तो फिर ये धीरे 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 क्या करता है, इसको तोड़ता है, ठीक है ना। तो ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट है, जिप्सम इसमें मिलाएंगे, जिप्सम का फॉर्मूला होता है Ca di calcium sulphate का, कैल्शियम सल्फेट का डाईहाइड्रेटेड फॉर्म होता है, यानी कि Ca, gypsum का फॉर्मूला क्या होता है CaSO4.2H2O, ये क्या है, जिप्सम है स्टूडेंट्स। अच्छा, POP जो आता है वो क्या होता है, वो हाफ H2O molecule होता है, किसका, कैल्शियम सल्फेट का। ये डाई हाइड्रेटेड कैल्शियम सल्फेट होता है जिप्सम। तो di calcium hydrated calcium sulphate को जब सीमेंट में मिलाते हैं तो C3A को टारगेट करता है, इससे मिलकर ये बना देता है कैल्शियम सल्फो एल्यूमिनेट बना देता है। जब इसके साथ में ये ऐड कर देंगे डायरेक्ट, इसको उठाकर सीधा इसमें यहाँ रख देंगे और डॉट से इसको जोड़ देंगे, ठीक है ना। देखिए 3CaOAl2O3, फिर 3CaSO4 2H2O, ये भी एक कॉम्प्लेक्स बना लेता है और कैल्शियम सल्फो एल्यूमिनेट बना देता है, और ये केमिकल रिएक्शन को स्लो डाउन कर देता है। यानी कि ये जो C3A था ये पानी के साथ में मिलकर बहुत तेजी से रिएक्शन कर रहा था, तो इसको क्या कर देता है, इसको कंट्रोल कर लेता है। तो इस तरह से सेटिंग और हार्डनिंग प्रोसेस क्या हो जाता है, स्लो हो जाता है। तो ये पूरा सीमेंट के बारे में था स्टूडेंट। सीमेंट को बहुत अच्छी तरह से आपको प्रिपेयर करना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सीमेंट का। Now the second question क्या है इसमें, इस यूनिट का जो सेकंड क्वेश्चन है ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है और हमेशा आता है स्टूडेंट। अगर आप लास्ट ईयर के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में देखें तो ये टॉपिक हमेशा आपको मिलना है। देखिए हर एक यूनिट में से एक टॉपिक ऐसा होता है जो कि हम बिल्कुल श्योरली कह सकते हैं कि ये क्वेश्चन तो आना ही आना है। तो इसमें से ये वाला जो क्वेश्चन है सेकंड क्वेश्चन, ये आना ही आना है, हर क्वेश्चन पेपर में रिपीट होता है। देखिए अलग अलग फॉर्मेट में अलग अलग तरीके से ये क्वेश्चन आता है और वो टॉपिक है electrochemical theory of corrosion. Corrosion का मैकेनिज्म कैसा होता है, कोरोजन होता क्या है, कोरोजन को एक्सप्लेन कैसे करते हैं, कोरोजन आखिर किस तरह से परफॉर्म होता है, किसी मेटल को डिग्रेड करने में क्या रोल अदा होता है कोरोजन का, तो वो सारी चीजों के बारे में यहाँ एक्सप्लेन करेंगे। तो वो है सेकंड क्वेश्चन जो कि आया था, देखिए लास्ट ईयर के सेकंड सेमेस्टर में भी आया है, लास्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर में भी आया, उससे पिछले वाले सेकंड सेमेस्टर में भी आया, उससे पिछले वाले ईयर में 2021-22 में फर्स्ट सेमेस्टर में भी आया। तो कोई सा सेमेस्टर बचा ही नहीं है। क्वेश्चन क्या क्या है देखिए, discuss the mechanism of the electrochemical theory. Electrochemical theory, ये इस टॉपिक को अच्छी तरह से याद कर लेना स्टूडेंट्स, अलग अलग फॉर्मेट में ये क्वेश्चन आता है। Electrochemical theory of the corrosion by absorption of oxygen, electrochemical theory of corrosion को समझाना है, एब्जॉर्प्शन ऑफ ऑक्सीजन को बताना है कि ऑक्सीजन का एब्जॉर्प्शन मेटल पर कैसे होता है। What effect will be increase oxygen supply, oxygen supply अगर बढ़ा दी जाए तो क्या होगा। Have no Have on such corrosion, how can corrosion be minimize proper design. Corrosion को मिनिमाइज कैसे कर सकते हैं हम किसी मेटल की प्रॉपर डिजाइनिंग करके। फिर उससे देखिए उसी साल में 2022-23 में सेमेस्टर फर्स्ट में ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, वो है discuss the mechanism of the electrochemical corrosion of iron. Electrochemical corrosion of iron को बताना है, इवोल्यूशन ऑफ हाइड्रोजन को बताना है, ये जो पूरा मैकेनिज्म होगा तो इसमें हाइड्रोजन गैस कैसे निकलती है उसको भी एक्सप्लेन करना है। What will happen when zinc rod is vertically half immersed, जब जिंक रॉड को किसी पानी के अंदर डालते हैं, वाटर के अंदर डालते हैं तो क्या होगा, अगर वो आधी डूबी हुई है और आधी ऊपर है तो उसमें इफेक्ट क्या होगा उसको भी बताना है। तो एक तो आधी आना है कि electrochemical theory of the corrosion, उसके साथ में जो सेकंड पार्ट होता है उस क्वेश्चन का वो कुछ भी दे सकते हैं, वो चेंज कर दिया जाता है। देखिए थर्ड क्वेश्चन क्या है, explain the mechanism of the electrochemical theory. Electrochemical theory का मैकेनिज्म समझाना है with the help of the hydrogen evolution and oxygen absorption. Hydrogen gas बाहर आती है, ऑक्सीजन ये क्या होती है, ऐड हो जाती है, एक्सेप्ट हो जाती है, यानी कि describe the cathodic protection in detail, cathodic protection को भी बताना है डिटेल में, तो ऐसा ही बताएंगे हम। और इसमें चौथे वाले क्वेश्चन में क्या है, define the term corrosion, corrosion को डिफाइन करना है, describe the mechanism the electrochemical theory of the corrosion with the help of hydrogen evolution, hydrogen evolution को समझाना है, ऑक्सीजन का एब्जॉर्प्शन कैसे होता है इसको समझाना है, इन केमिकल रिएक्शन को एक्सप्लेन करना है इसमें। And how it can be prevented using sacrificial anodic protection. कहीं पर कैथोडिक प्रोटेक्शन आ गया है, कहीं पर सेक्रीफिशियल एनोडिक प्रोटेक्शन आ गया है, लेकिन एक चीज इसमें कॉमन ही है इन क्वेश्चन में, electrochemical theory of the corrosion, ठीक है ना। तो इस पर डिस्कशन करते हैं। देखिए कॉरोजन होता क्या है। कॉरोजन होता है मेटल को अगर आप खुले में रख दें, मॉइस्चर के प्रेजेंस में रख दें, नमी जहां पर है, हवा टारगेट कर रही है, एयर टारगेट कर रही है, तो क्या होता है मेटल पर क्या मेटल क्या होने लगता है, डिग्रेड होना शुरू हो जाता है, डिकम्पोज होना शुरू हो जाता है। डिग्रेड का मतलब होता है मेटल का कटना छटना स्टार्ट हो जाता है। और metal just like for an example iron लिया आपने, आयरन का पीस को लिया, हवा में उसे खुला छोड़ दिया, तो क्या होता है कुछ टाइम बाद में आप देखते हैं उस पर जंग लग जाता है, that means the rusting of iron. तो rusting of iron is an example of the corrosion. Corrosion का मतलब क्या होता है, degrade of the metal by the effect of the environmental factors. Environmental factors कौन कौन से हो सकते हैं, देखिए सनलाइट हो गई उसमें, water moisture present in the air, और ऑक्सीजन हो गई, इसमें बहुत सारी चीजें एनवायरमेंटल फैक्टर्स में आ जाती है। तो वो सारे फैक्टर क्या होते हैं, उस मेटल को डिग्रेड करने के लिए कैपेबल हो जाते हैं। तो that is called the Corrosion. Corrosion भी दो तरह का होता है, ड्राई कोरोजन होता है और एक होता है वेट कोरोजन। तो यहाँ पर ड्राई कोरोजन जब होता है तो वो ड्राई एटमॉस्फेरिक कंडीशन में होता है, यानी कि पानी नहीं होता, ठीक है ना। ऑक्सीजन डायरेक्ट अटैक करती है और मेटल के साथ में रिएक्शन करके ऑक्साइड फिल्म बना लेती है, ठीक है ना। तो वो तो हो गया ड्राई कोरोजन। यहाँ पर वेट कोरोजन की बात कर रहा है, यानी कि इलेक्ट्रोकेमिकल कोरोजन क्या होता है। तो इलेक्ट्रोकेमिकल कोरोजन क्या होता है स्टूडेंट्स, कि ये नमी की प्रेजेंस में अगर कोरोजन होता है, मेटल का डिग्रेड होना नमी की प्रेजेंस में, यानी कि वाटर की प्रेजेंस में, वाटर वेपर की प्रेजेंट में, यानी कि हवा में नमी है तो क्या होगा, इलेक्ट्रोकेमिकल कोरोजन होता है। इलेक्ट्रोकेमिकल कोरोजन का मतलब क्या होता है कि इलेक्ट्रिकल कोरोजन भी कहते हैं इसको, a type of corrosion of metal. ये एक तरह का कोरोजन ऑफ the metal है। पहले मैंने बताया, एक तो होता है केमिकल कोरोजन जिसको हम ड्राई कोरोजन कहते हैं, दूसरा वेट कोरोजन होता है जिसको हम कहते हैं इलेक्ट्रोकेमिकल कोरोजन कहते हैं। A type of corrosion of the metal in presence of moisture. इसका डिटेल लेक्चर हम लास्ट जो वीडियोस लेक्चर्स पढ़े हैं आपके, तो वहां से आप उसकी हेल्प ले सकते हैं। तो a type of the corrosion of metal in presence of moisture, air, carbon dioxide हो, सनलाइट हो एंड the room temperature हो, is known as the electrochemical corrosion. देखिए इसकी एसेंशियल कंडीशन क्या होगी इलेक्ट्रोकेमिकल कोरोजन की, कि मॉइस्चर हो, मेटल रिएक्टिव हो, मेटल एक्टिव का एक्टिव होना जरूरी है, जस्ट लाइक आयरन हो गया, एल्यूमिनियम हो गया या कोई अदर मेटल्स हो गए, एयर का हो, कार्बन डाइऑक्साइड हो एटमॉस्फेयर में, सनलाइट प्रेजेंट हो, रूम टेम्परेचर हो, ये सारी एसेंशियल कंडीशन है कोरोजन के होने की, तो इलेक्ट्रोकेमिकल कोरोजन होगा। एग्जाम्पल इसका rusting of iron, galvanic corrosion etcetera. Rusting of iron, लोहे पर जंग लगना, इसका एक गुड एग्जाम्पल है इलेक्ट्रोकेमिकल कोरोजन का। Electrochemical theory of the corrosion, actual में क्या होता है, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल डेवलप हो जाता है जब कोरोजन होता है। तो देखिए इलेक्ट्रोकेमिकल सेल डेवलप होता है तो कोरोजन करंट फ्लो होना शुरू हो जाता है और मेटल का कटना छटना स्टार्ट हो जाता है। Electrochemical theory of the corrosion क्या है, इस कोरोजन को समझने के लिए हम एक थ्योरी से को एक्सप्लेन कर सकते हैं जिसे कहते हैं electrochemical theory of the corrosion. The mechanism और थ्योरी, वो मैकेनिज्म या वो theory by which explain the electrochemical corrosion, जिसको हम इलेक्ट्रोकेमिकल कोरोजन को एक्सप्लेन करते हैं उस थ्योरी को कहा जाता है electrochemical theory of the corrosion. जैसे explanation of the rusting of iron, rusting of iron को एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो यहां पर रस्टिंग ऑफ आयरन को एक्सप्लेन करते हैं स्टूडेंट्स। रस्टिंग ऑफ आयरन क्या है, rusting of iron a good example of the electrochemical corrosion. तो रस्टिंग ऑफ आयरन क्या है, is an example of the electrochemical corrosion and it can be explained on its mechanism, can be explained by the theory of the electrochemical corrosion. Examples क्या है, रस्ट का मतलब क्या होता है, रस्ट का मतलब होता है it is the hydrated form of ferric oxide, यानी कि Fe2O3.XH2O, इसे कहते हैं रस्ट, राइट। और रस्टिंग ऑफ आयरन क्या हो गया, देखिए रस्ट का मतलब होता है, रस्ट होता है हाइड्रेटेड फॉर्म, यानी कि वाटर मॉलिक्यूल इसके साथ में जुड़ा होता है। किसके साथ में जुड़ा होता है? Fe2O3 के। तो hydrated form of ferric oxide is known as the rust. General formula इसका होता है Fe2O3.XH2O। It is the general formula of rust, यानी कि जंग का जनरल फॉर्मूला हो गया ये students. Rusting of iron takes place when iron place, जब आयरन के पीस को, लोहे के पीस को कांटेक्ट, इसको कांटेक्ट किया जाता है मॉइस्चर के साथ में, अगर हो मॉइस्चर प्रेजेंट हो हवा के अंदर, नमी हो, ऑक्सीजन डायरेक्ट अटैक कर रही हो उस आयरन के पीस पर, कार्बन डाइऑक्साइड भी प्रेजेंट होती है एयर के अंदर at room temperature in sunlight, sunlight की प्रेजेंस में ये सारे इंसिडेंट होता है। तो रस्टिंग ऑफ आयरन यानी कि लोहे पर जंग लगना स्वाभाविक है, होना ही है। मैकेनिज्म इसको समझाते हैं रस्टिंग ऑफ आयरन का। देखिए रस्टिंग ऑफ आयरन को समझने के लिए आप इसे समझ सकते हैं, एक आयरन के पीस को हमने हवा में जहां पर एटमॉस्फेयर की कंडीशन डायरेक्ट आ रही है वहां पर नमी भी प्रेजेंट है, ठीक है ना, और वहां पर आयरन के पीस को रख दिया। अब वहां पर क्या होता है, नमी उस पर चिपकती है आयरन के पीस को। आयरन के पीस पर जैसे नमी चिपकती है तो उस पूरे यूनिफॉर्म सरफेस जो होता है, और नॉन यूनिफॉर्म भी हो सकता है, यूनिफॉर्म भी हो सकता है, आयरन के पीस का सरफेस जो होगा रफ सरफेस भी हो सकता है, उस पर जब वाटर ड्रॉपलेट चिपकती है तो पूरे सरफेस को दो पार्ट में डिवाइड कर देती है। वाटर ड्रॉपलेट क्या करती है, एक हिस्सा वो होता है आयरन के पीस का जहां पर पानी की बूंदें चिपकी हुई है, वहां पर ऑक्सीजन डायरेक्ट अटैक नहीं कर पाती है। एक हिस्सा वो होता है आयरन के पीस का जहां पर ऑक्सीजन डायरेक्ट अटैक कर रही है। ऑक्सीजन क्या करती है, मेटल को खाने का काम करती है, यानी कि ईट, उसको खत्म करने का काम करती है। देखिए water droplet contact to the uniform iron surface. अब इसको हम डायग्राम के थ्रू समझाएंगे रस्टिंग ऑफ आयरन को, यानी कि इलेक्ट्रोकेमिकल थ्योरी और rusting of iron, rusting of iron को एक डायग्राम के थ्रू समझाते हैं। देखिए कैसे डायग्राम के थ्रू इसको समझाएंगे आप। तो यहां पर एक मान लीजिए आयरन का पीस रखा है, एक आयरन का पीस रखा है, लोहे का पीस, तो आयरन रखा है। अब इस पर मान लीजिए वाटर की ड्रॉपलेट चिपक जाती है, तो suppose this one is the water droplet, water droplet चिपक गई, ठीक है ना। यहां पर ये वाटर ड्रॉपलेट है जिसके अंदर क्या है, पानी है। तो ये वाटर की ड्रॉपलेट जो होती है, टाइनी टाइनी ड्रॉपलेट जो होती है, उस आयरन के पीस को दो पार्ट में डिवाइड कर देती है। आयरन के पीस को एक तो वो आयरन का हिस्सा जहां पर ऑक्सीजन जो है डायरेक्ट अटैक कर रही है, एटमॉस्फेयर की ऑक्सीजन हवा से एयर जिसके अंदर ऑक्सीजन है वो डायरेक्ट अटैक कर रही है, तो ये वाला हिस्सा जहां पर ऑक्सीजन क्या कर रही है, डायरेक्ट अटैक कर रही है, और ये वाला हिस्सा जहां पर ऑक्सीजन नहीं पहुंच रही है, ठीक है ना, ये वाला हिस्सा जहां पर ऑक्सीजन नहीं पहुंच रही है और ये वाला हिस्सा जहां पर ऑक्सीजन डायरेक्ट अटैक कर रही है। ऑक्सीजन यहां भी आएगी, यहां भी अटैक करेगी, यहां भी अटैक करेगी, यहां भी करेगी, लेकिन यहां तक नहीं पहुंच पाती आयरन के पीस पर। तो ये दो पार्ट में डिवाइड कर देता है, इस हिस्से को दो पार्ट में डिवाइड कर देता है। एक तो होता है हाईली ऑक्सीजनेटेड एरिया, ये वाला हिस्सा क्या हो जाएगा, हाई ऑक्सीजनेटेड एरिया, ठीक है ना, जिसको हम कहेंगे कैथोड, जहां पर ऑक्सीजन डायरेक्ट अटैक कर रही है वो होगा कैथोड। एक ये वाला हिस्सा जहां पर कहेंगे हम लेस ऑक्सीजनेटेड एरिया, जहां पर ऑक्सीजन कम डायरेक्ट अटैक नहीं कर रही है, ठीक है ना, तो ये क्या हो जाएगा, ये स्टूडेंट्स क्या हो जाएगा, इफेक्टेड हो जाएगा, ये इफेक्टेड हो जाएगा और कटना छटना चालू हो जाता है, यानी कि यहां से डिग्रेड होना शुरू हो जाता है। जब डिग्रेड होना शुरू हो जाता है तो यहां से ये क्या होने लगता है, कैविटी बन जाती है। क्या बन जाती है, कैविटी बन जाती है। और ये होता है लेस ऑक्सीजनेटेड एरिया। यहां से और यहां तक का एरिया जहां पर ऑक्सीजन नहीं पहुंच रही है, इसे कहेंगे लेस O2 area, ठीक है ना। कोरोजन यहाँ स्टार्ट हो जाएगा, ये और ये कोरोइडेड मेटल जो होता है, मटेरियल जो होता है, अब इसे कहेंगे हम एनोड, यानी कि negative terminal. This one is the positive terminal हो जाएगा, ये भी कैथोड होगा, और ये वाला क्या हो जाएगा, एनोड हो जाएगा, जहां पर मेटल का कटना छटना स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पर क्या हो जाएगा, रस्टिंग स्टार्ट हो जाएगी, यानी कि रस्ट यहाँ पर आना शुरू हो जाएगा। रस्ट का मतलब हो गया Fe2O3, यहाँ पर बनना शुरू हो जाता है। तो ये पूरा जो आयरन का पीस है दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, एक तो लेस ऑक्सीजनेटेड एरिया और एक होता है high oxygenated area. Less oxygenated area पानी की बूंदों के नीचे का होता है, जिसको हम एनोड कहेंगे, जहां ऑक्सीजन नहीं पहुंच पा रही है। यहां से जो होता है आयरन जो होता है ये क्या हो जाता है, जो कि सॉलिड फॉर्म में है, ये डिवाइड होना शुरू हो जाता है, ऑक्सीडाइज होना शुरू हो जाता है। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि ऑक्सीजन यहाँ टारगेट कर रही है, ठीक है ना। यहाँ पर जो मेटल है ऑक्सीजन ये वीक पड़ जाता है, वीक हो जाता है, यहाँ पर ऑक्सीजन टारगेट नहीं कर रही है, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स जो है क्या होने लगते हैं, डिवाइड होना शुरू हो जाते हैं। आयरन का पीस, आयरन जो होता है Fe2 positive में कन्वर्ट हो जाता है, इलेक्ट्रॉन्स जो है वो मूव करना शुरू हो जाते हैं कहाँ की तरफ, जहां पर ऑक्सीजन टारगेट कर रहा है। क्योंकि ऑक्सीजन क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को खींचता है और इलेक्ट्रॉन से रिएक्शन करने में माहिर है। ऑक्सीजन जहां मिलेगी इलेक्ट्रॉन क्या, जहां पर इलेक्ट्रॉन मिलेंगे ऑक्सीजन उसे खींच लेगी, इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट इस साइड में होना शुरू हो जाता है, ठीक है ना। तो ये दो पार्ट में डिवाइड कर देता है आयरन के पीस को, एक तो हाई ऑक्सीजनेटेड एरिया और एक होता है लेस ऑक्सीजनेटेड एरिया, राइट।
और एनोड और कैथोड का डेवलप हो जाता है। एनोड और कैथोड जैसे डेवलप हो जाते हैं, पूरा आयरन का पीस इलेक्ट्रिकल सेल की तरह से बिहेव करने लगता है। मॉइस्चर भी प्रेजेंट है जो कि इलेक्ट्रोलाइट का काम करती है। तो तीनों कंडीशन यहाँ हो जाती है, इलेक्ट्रिकल सेल बन जाता है और कोरोजन स्टार्ट हो जाता है। तो एनोड और कैथोड क्या होगा, देखिए water droplet contact to uniform iron surface when it place in moisture, the non uniform surface of iron divide into two part, दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, जैसा कि मैंने अभी डायग्राम में बताया। एक एनोडिक पार्ट होता है, एनोड मेटल का वो part, metal part covered by water droplet, metal का वो पार्ट जो कि वाटर ड्रॉपलेट ने कवर कर रखा है, where O2 not directly contact, जहां पर O2 जो है डायरेक्टली कॉन्टेक्ट नहीं कर पाती, ये वाला पार्ट, ये वाला हिस्सा क्या हो जाता है, एनोड बन जाता है, जहां पर ऑक्सीजन डायरेक्ट अटैक नहीं कर रही है, right. It is the part of the area below the water droplet, पानी की बूंद के नीचे का एरिया एनोड होता है, जहां से आयरन क्या होता है, वीक पड़ जाता है। और दूसरा पार्ट क्या होता है, कैथोड होता है। कैथोड क्या होता है, मेटल का वो part it is which is directly contact to the air, जो कि हवा से डायरेक्ट कांटेक्ट में है, और उसे हम कहते हैं cathode. It is the part of the area of the highly oxygenated, high oxygenated area का हिस्सा होता है। देखिए हाई ऑक्सीजनेटेड एरिया का हिस्सा कौन सा हो गया, ये वाला, जहां पर ऑक्सीजन डायरेक्ट अटैक कर रही है, ठीक है ना, ये वाला एरिया और ये वाला एरिया क्या होता है, कैथोड बन जाता है, जहां पर ऑक्सीजन डायरेक्ट अटैक कर रही है मेटल को। यहां पर मेटल वीक हो जाता है, और ये जो वाटर है यानी कि H2O है, ये एक्ट करेगा इलेक्ट्रोलाइट का, इलेक्ट्रोलाइट का काम करेगा पानी, ठीक है ना। और कैथोड और एनोड दोनों आ जाते हैं, तो ये एक इलेक्ट्रिकल सेल बन जाता है। ये क्या हो जाता है, एक इलेक्ट्रिकल सेल बन जाता है, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल बन जाता है, और कोरोजन स्टार्ट हो जाता है, राइट। अब और क्या है, देखिए मॉइस्चर क्या काम है, moisture act as an electrolyte, moisture electrolyte का काम करती है। And electrochemical cell will be develop, electrochemical cell develop हो जाता है। Corrosion start from the anodic to the cathodic part, anode से कैथोड, एनोड पर मेटल कटना चालू हो जाता है, और कैथोड पर जो ये क्या होने लगता है, जमना शुरू हो जाता है आयरन का, आयरन ऑक्साइड की फॉर्म में, Fe2O3.XH2O की फॉर्म में, रस्ट की फॉर्म में कैथोडिक पार्ट पर यह पहुंचना शुरू हो जाता है। अब इसकी केमिकल रिएक्शन कैसे कैसे होगी वो आपको बता देते हैं। देखिए इसमें क्लियर है एनोड कौन सा है, कैथोड कौन सा है, ये तो क्लियर हो गया होगा आपको। एक बार और फिर आपको बता दें एनोड और कैथोड क्या होता है, मैकेनिज्म इसको समझाने जा रहे हैं, केमिकल रिएक्शन इसकी क्या क्या होगी, इन्वॉल्व होगी। तो main chemical reactions, what are the chemical reaction involve in rusting of iron और electrochemical theory of the corrosion. तो केमिकल रिएक्शंस क्या क्या होगी बहुत ध्यान से समझिए।
केमिकल रिएक्शंस, ठीक है ना। एनोड और कैथोड दोनों है इसमें। तो सबसे पहले एनोडिक रिएक्शन हम समझते हैं कि एट एनोड क्या होगी। तो पहली केमिकल रिएक्शन एनोड पर क्या होगी, एट एनोड। एनोड क्या है, एनोड का कौन सा हिस्सा हो जाएगा, metal part below water droplet, पानी के बूंदों के नीचे का हिस्सा एनोड होगा, जहां पर metal gets weak, metal gets weak, metal कमजोर पड़ जाएगा, ठीक है ना, एंड ऑक्सीडाइज, एंड ऑक्सीडाइज, और मेटल ऑक्सीडाइज होना शुरू हो जाएगा। तो मेन केमिकल रिएक्शंस क्या क्या है ये समझ लीजिए। यहां पर देखिए आयरन प्रेजेंट है, सॉलिड आयरन है, ठीक है ना, ये डिवाइड हो जाएगा, ये वीक हो जाएगा, एक्वस में यानी कि पानी में मिलना शुरू हो जाएगा, तो इलेक्ट्रॉन रिलीज करेगा, यानी कि इसका हो जाएगा ऑक्सीडेशन। केमिकल रिएक्शन फर्स्ट है and this is perform oxidation, ये ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो जाएगी एनोड पर। अब कैथोडिक रिएक्शन क्या हो जाएगी, देखिए कैथोडिक रिएक्शन में सेकंड टाइप की रिएक्शन है इसमें, कैथोडिक रिएक्शन। कैथोडिक रिएक्शन, कैथोड कौन सा है, metal part, metal part direct contact, जो कि डायरेक्ट कांटेक्ट टू एयर, जो कि डायरेक्ट कांटेक्ट कर रहा है एयर के, ठीक है ना, या फिर ऑक्सीजन के, एयर और O2। अब कैथोडिक रिएक्शन में क्या क्या होगी, देखिए डायरेक्ट कांटेक्ट का कौन कौन सा है, एक तो मॉइस्चर में, मॉइस्चर कांटेक्ट कर रही है, तो यहां पर सबसे पहले क्या होगा, मॉइस्चर डिवाइड होगी। मॉइस्चर का मतलब होता है हवा डिवाइड, वो पानी इसमें टूट जाएगा, तो वाटर जो है यानी कि इलेक्ट्रोलाइट जो है ये एक्टिव होगा और इलेक्ट्रोलाइट डिवाइड होना शुरू हो जाएगा, H2O ये डिवाइड होना शुरू हो जाएगा हाइड्रोजन आयंस में और हाइड्रोक्साइड आयन में, ठीक है ना, हाइड्रोजन आयंस और हाइड्रोक्साइड आयंस में डिवाइड होना शुरू हो जाएगा। ये मेन केमिकल रिएक्शन में नहीं आती है, तो यहां पर इसको हम यहां साइड में लिख देते हैं स्टूडेंट्स, जो इसकी इलेक्ट्रोलाइट की रिएक्शंस है, वाटर जो है वो डिवाइड होगा हाइड्रोजन आयंस में और हाइड्रोक्साइड आयन में, राइट। अब ये जो हाइड्रोजन आयंस हैं ये एक्टिव होंगे। इलेक्ट्रॉन्स जो है कहां से पहुंचेंगे, इलेक्ट्रॉन्स देखिए यहां पर डायग्राम से क्लियर हो जाएगा, ये हाइड्रोजन आयंस और हाइड्रोक्साइड आयन में टूटेगा, इलेक्ट्रॉन यहां से मूव होकर इधर भागेंगे, हाइड्रोजन आयंस इसको पकड़ना शुरू कर देंगे, और हाइड्रोजन आयंस इसे पकड़ने के बाद में क्या बना लेंगे, हाइड्रोजन एटम बना लेंगे। ठीक, हाइड्रोजन एटम और हाइड्रोजन एटम आपस में मिलकर हाइड्रोजन गैस बना लेंगे, हाइड्रोजन गैस इवोल्यूशन, जो कि क्वेश्चन में पूछा गया है कि हाइड्रोजन गैस बाहर कैसे निकलती है। ठीक है, ओवरऑल कैथोडिक रिएक्शन क्या होगी स्टूडेंट्स? ओवरऑल कैथोडिक रिएक्शन जो होगी, देखिए हाइड्रोजन आयंस बनेंगे इसमें, राइट। हाइड्रोजन आयंस जब बनेंगे, ऑक्सीजन इसको टारगेट करेगी, ऑक्सीजन टारगेट करने के बाद में इलेक्ट्रॉन्स जो है ये आयरन डिवाइड होकर इलेक्ट्रॉन्स रिलीज करेगा, ये हाइड्रोजन आयन इसको पकड़ना शुरू कर देंगे और ये सब मिलकर पानी बन जाएगा, H2O बन जाएगा। जब इलेक्ट्रॉन का एक्सेप्शन होता है, इलेक्ट्रॉन का जुड़ना होता है, तो that is called the reduction, that is called the reduction. तो ये रिडक्शन रिएक्शन होगी। तो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों रिएक्शन मैंने आपको बता दी, ठीक है ना। हाइड्रोजन इवोल्यूशन कैसे होता है, हाइड्रोजन गैस बाहर कैसे निकलती है, फिर से समझ लो स्टूडेंट। ये हाइड्रोजन जो है इलेक्ट्रॉन को गेट करेगा, पकड़ लेगा, हाइड्रोजन एटम बना लेगा, हाइड्रोजन एटम और हाइड्रोजन एटम आपस में रिएक्शन करके क्या बना लेते हैं, हाइड्रोजन गैस यहां से बाहर निकलना शुरू हो जाएगी। तो हाइड्रोजन इवोल्यूशन की केमिकल रिएक्शन हो गई यहां पर, राइट। अब बात करते हैं, मैकेनिज्म बता रहे हैं आपको, ठीक है ना। ओवरऑल जो इसमें केमिकल रिएक्शन निकल कर आती है, यानी कि पहली और दूसरी केमिकल रिएक्शन, रिडक्शन और ऑक्सीडेशन को हम जोड़ देते हैं तो क्या रिएक्शन बनकर तैयार होगी, देखें क्या रिएक्शन बनकर तैयार होगी। देखिए पहली रिएक्शन जो थी और दो, by adding first and second chemical reaction, पहली chemical reaction iron Fe2 positive, पहली केमिकल रिएक्शन क्या थी, Fe solid था, Fe2 positive aqueous में कन्वर्ट हो गया, रिलीज 2 इलेक्ट्रॉन्स। और सेकंड रिएक्शन ये क्या थी, एनोड की रिएक्शन थी। कैथोड की रिएक्शन क्या हो जाएगी स्टूडेंट्स, कैथोड की रिएक्शन 4 हाइड्रोजन आयंस हैं, ठीक है ना, ऑक्सीजन इसको टारगेट करेगा और 4 इलेक्ट्रॉन्स से मिलकर ये बना लेगा 2H2O, यानी कि वाटर बना लेगा। तो पहली केमिकल रिएक्शन ये और सेकंड ये। अगर आप पहली केमिकल रिएक्शन को 2 से मल्टीप्लाई कर दें, और इसको ऐड कर दे तो ये ओवरऑल केमिकल रिएक्शन निकल कर आ जाएगी। तो ओवरऑल रिएक्शन, ठीक है ना, क्या होगी, देखिए 2Fe solid plus 4 hydrogen ions plus O2, electron से इलेक्ट्रॉन कैंसिल हो जाएंगे, is equal to 2Fe2 aqueous plus 2H2O। तो ये ओवरऑल केमिकल रिएक्शन निकल कर आ गई स्टूडेंट्स, ठीक है ना। ओवरऑल केमिकल रिएक्शन यहां पर आ गई, तो ये बनकर तैयार हो जाएगा Fe2, यानी कि Fe का कन्वर्जन Fe2 positive में हो गया, राइट। अब सेकंड क्या होगी, फेरस आयन का ऑक्सीडेशन होगा, ऑक्सीडाइज टू फेरिक आयन। इसमें जो नेक्स्ट स्टेप में आती है फेरस आयन का, जो इसमें तीसरा आएगा, तीसरा पार्ट होगा ferrous ion Fe2 positive oxidize to ferric ion, ferric ions. यहां पर यह रिएक्शन होगी ऑक्सीजन एब्जॉर्प्शन, क्योंकि क्वेश्चन में लिखा है हाइड्रोजन इवोल्यूशन और ऑक्सीजन एब्जॉर्प्शन, दोनों ही रिएक्शन आपको लिखनी पड़ेगी। एक्चुअल में क्या होता है कि 4Fe जो आयंस बने हैं, यानी कि आयरन 2 पॉजिटिव एक्वस जो बना है, वाटर में प्रेजेंट जो है डिसॉल्व ऑक्सीजन से रिएक्शन करेगा और 4 हाइड्रोजन आयंस जो हैं इसमें 4Fe ये आपस में रिएक्शन करके 2Fe2O3 बना लेगा, ठीक है ना, और बदले में 8 हाइड्रोजन बाहर निकलेंगे। ये 8 हाइड्रोजन और ज्यादा फिर कोरोजन को और फास्ट कर देती है। तो यहां पर ऑक्सीजन एब्जॉर्प्शन की केमिकल रिएक्शन होगी, ऑक्सीजन क्या हो गया, एब्जॉर्ब हो गया इसमें, ठीक है ना। चौथा प्रोसेस क्या होता है, चौथा प्रोसेस देखिए, पहली दूसरी तीसरी केमिकल रिएक्शन ये आ गई आपकी। चौथी केमिकल रिएक्शन क्या हो जाएगी, Fe2 जो है, Fe2O3 जो है ये रस्ट में कन्वर्ट होगा, फॉर्मेशन ऑफ रस्ट, जंग का बनना। अब जंग कैसे बनेगा, देखिए जब Fe2O3 है और ये मॉइस्चर बहुत सारी है, मॉइस्चर बहुत सारी है आयरन के सरफेस पर, तो ये आपस में रिएक्शन करके कॉम्प्लेक्स बना लेता है Fe2O3.XH2O, जिसको कहते हैं रस्ट।
ये रस्ट एट कैथोड, कैथोड की तरफ बनना शुरू हो जाएगा, एनोड से कैथोड की तरफ ट्रांसफर होना शुरू हो जाएगा और रस्टिंग ऑफ आयरन स्टार्ट हो जाता है। तो ये सारी केमिकल रिएक्शन इसमें आ गई। देखिए पहली मेन तो केमिकल रिएक्शन यही है स्टूडेंट्स, आयरन ऑक्सीडाइज होगा, ठीक है ना, Fe2 positive में, जबकि हाइड्रोजन आयंस का बनना, हाइड्रोजन आयंस कैसे बने वो मैंने डिक्टेट कर दिया। ऑक्सीजन, डिजॉल्व ऑक्सीजन से रिएक्शन करके क्या बना लेगा, वाटर बना लेगा। अब फेरस आयन का फेरिक ऑक्साइड में, फेरिक आयन में कन्वर्जन होता है, ऑक्सीजन एब्जॉर्ब होती है, फेरिक आयन में कन्वर्ट हो गया, फेरिक ऑक्साइड में कन्वर्ट हो गया। फेरिक ऑक्साइड जो है Fe2O3 वो जो वाटर ड्रॉपलेट से यानी कि मॉइस्चर से रिएक्शन करके रस्ट बना देता है और यहाँ पर ये रस्ट बनना शुरू हो जाता है इस वाले पार्ट में, यानी कि एनोड पर कैथोड से ये कटना चालू हो जाता है, कैविटी बनना, और यहाँ पर ये बनना शुरू हो जाता है, रस्ट बनना शुरू। तो ये कंप्लीट इसकी मैकेनिज्म हो गया स्टूडेंट्स जो आपको एक्सप्लेन किया हमने, ठीक है ना, रस्टिंग ऑफ आयरन का। I think आपको कंप्लीटली इसको एक्सप्लेन कर दिया गया है। अब इसमें नेक्स्ट आता है, देखिए अगला क्वेश्चन कौन सा है, यहां पर आपको सेकंड क्वेश्चन, ये सारी चीजें इसमें आ गई। अब इसमें कुछ चीजें अगर बच रही है तो वो देख लेते हैं। देखिए how can corrosion be minimise proper design, corrosion को मिनिमाइज कैसे कर सकते हैं प्रॉपर डिजाइनिंग से। और अगर किसी रॉड को वर्टिकली हाफ इमर्स कर दें जिंक की रॉड को, तो कोरोजन जो होता है वो कहाँ से स्टार्ट होता है वो एक्सप्लेन करना है। कैथोडिक प्रोटेक्शन का अगला क्वेश्चन आ जाएगा, वहां एक्सप्लेन कर देंगे। और सेक्रीफिशियल ये भी हम आगे एक्सप्लेन कर देंगे। तो यहाँ पर दो चीजें देखिए, proper design, corrosion can be minimise by proper design, corrosion can be minimise by proper design. Proper design को हम क्या कर सकते हैं, number 1, use smooth surface not rough surface of metal. Smooth surface को यूज करें, रफ सरफेस को यूज ना करें। दूसरी चीज है use straight surface, straight design, not bent. Bent design को यूज ना करके स्ट्रेट डिजाइन का यूज करें, ठीक है ना। चौथा, use metal in मेटल को इस तरह से यूज करें कि मेटल जो है डिजाइन उसका ऐसा हो, देखिए बैंड यानी कि मुड़ा तोड़ा ना हो। जैसे कि आप ऐसे यूज कर रहे हैं तो ये ऑक्सीजन आएगी, हवा आएगी और टकरा कर चली जाएगी। लेकिन अगर बैंड सरफेस को यूज करते हैं, इस तरह से बैंड डिजाइन यूज करते हैं तो क्या होगा, ऑक्सीजन आएगी या मॉइस्चर आएगा, वो क्या होगा, यहां पर जम जाएगा। और इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि यहां पर जो है वो कंडीशन ज्यादा एक्टिव हो जाएगी और कोरोजन बहुत फास्ट होगा। मेटल को यूज करें इन सेम मैनर, एक ही मैनर में मेटल को यूज करें, यानी कि उसको काट छाट के यूज ना करें, होल मेटल को यूज करें, होल मेटल को यानी कटे फटे मेटल को यूज ना करें, ठीक है। Not scratch on metal, metal पर स्क्रैच ना करें। तो ये सारी चीजें हम यूज करेंगे तो क्या होगा, मेटल में कोरोजन नहीं होगा। अब नेक्स्ट क्या है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट ये है कि zinc rod half immersed into water, water में अगर इसको जिंक की रॉड को हाफ इमर्स कर दे तो zinc rod corroded, zinc rod का कोरोजन स्टार्ट हो जाएगा फ्रॉम बॉटम एंड। देखिए एक वाटर से भरा हुआ कोई एपरेटस है, उसके अंदर जिंक रॉड लिया आपने, जिंक रॉड को लेंगे तो क्या होगा, कोरोजन जो होगा वो कहां पर स्टार्ट हो जाएगा, निचले वाले हिस्से में। यहां से मेटल क्या होने लगेगा, कटना शुरू हो जाएगा, कोरोजन होना शुरू हो जाएगा, कोरोजन एट बॉटम एंड। ऐसा क्यों होता है? देखिए एटमॉस्फेरिक कंडीशन जो है वो दोनों पार्ट पर अलग अलग तरह से होगी। यहां से ऑक्सीजन डायरेक्ट अटैक कर रही है तो ये क्या होगा, हाई ऑक्सीजनेटेड एरिया होगा, और ये वाला क्या होगा, लो ऑक्सीजनेटेड एरिया, यानी कि लेस ऑक्सीजनेटेड एरिया। ये होगा students less oxygenated area, less oxygenated area, जहां पर ऑक्सीजन कम पहुंच रही है वो हो जाएगा एनोड, और जहां पर हाईली ऑक्सीजनेटेड एरिया होता है वो होगा कैथोड, यानी कि पॉजिटिव टर्मिनल और नेगेटिव टर्मिनल दोनों हो जाएंगे। और ये एक इलेक्ट्रिकल सेल की तरह से काम करना शुरू कर देगा और corrosion start from the anodic part. तो Corrosion start at lower end and because oxygen is not directly attacked at zinc rod act as anode, thus corrosion start. Zinc जो है ये क्या हो जाएगा, ऑक्सीडाइज होना शुरू हो जाएगा और यहाँ से कोरोजन स्टार्ट होना शुरू हो जाता है। तो इस तरह से ये I think आपको समझ में आ गया होगा स्टूडेंट्स कि कोरोजन कंप्लीटली यहाँ पर खत्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, discuss the difference anodic and metallic coating. चलिए ये वाला क्वेश्चन को हम आगे भी इसको डिस्कशन करेंगे कोटिंग वाले को। यहाँ पर इस वाले क्वेश्चन को लेते हैं, इलेक्ट्रो गैल्वेनाइजिंग प्रोसेस हो गया ये वाला। Define corrosion, how can corrosion be minimized by sacrificial anodic protection and impress current cathodic protection method. Corrosion को डिफाइन करना है, how can corrosion be minimizes, corrosion minimize कैसे किया जा सकता है सैक्रिफिशियल एनोडिक प्रोटेक्शन और इंप्रेस करंट कैथोडिक प्रोटेक्शन के जरिए। देखिए दो तरह के मेथड है। जो अंडरग्राउंड पाइपलाइन जो होती है वो मेटल की बनी हुई होती है। जो अंडरग्राउंड पाइपलाइन होती है वो मिल्क सप्लाई के लिए की जाती है, ऑयल सप्लाई के लिए की जाती है, वाटर सप्लाई के लिए की जाती है, ठीक है ना। बहुत सारी कंट्रीज में तो बहुत लंबी लंबी कई कई किलोमीटर, हजारों किलोमीटर लंबी जो मेटल की पाइपलाइन बिछा दी जाती है। तो वहां पर मेटल तो है, ठीक है ना, जो कि सॉइल के अंदर दबा हुआ है, मिट्टी के अंदर। तो सॉइल तो क्या होता है, इलेक्ट्रिकल कंडक्टर होती है, उसके अंदर आयंस होता है, मोबिलिटी होती है, तो वो इलेक्ट्रोलाइट का काम करती है सॉइल। तो वहां पर मिट्टी जो होती है वो क्या करने लगती है, इलेक्ट्रोलाइट का काम करती है। दूसरी चीज उसमें मॉइस्चर भी होता है और मेटल भी है, ठीक है ना। तो वो सारी कंडीशन फुलफिल हो जाती है और मेटल क्या होने लगता है, डिग्रेड होना शुरू हो जाता है। तो उस मेटल की पाइपलाइन को बचाने के लिए दो तरह के मेथड यूज किए जाते हैं। पहला है सैक्रिफिशियल एनोडिक प्रोटेक्शन और दूसरा है impress current cathodic protection method. अब ये होते क्या है इसको समझ लेते हैं ध्यान से, बहुत बिल्कुल इजीली समझना होगा। तो अंडरग्राउंड पाइपलाइन इसको हम कैसे लिख सकते हैं, तो देखिए इसका आंसर को लिखने के लिए हम डिफाइन कोरोजन, कोरोजन को पहले डिफाइन कर सकते हैं। Corrosion is the process of degradation of metal under environmental factors like moisture, air, O2, CO2, sunlight at room temperature. ये तो कोरोजन हो गया। क्या एग्जाम्पल क्या हो गया स्टूडेंट्स? एग्जाम्पल हो गया rusting of iron, rusting of iron, जैसा कि मैंने अभी समझाया था। अब सेकंड पार्ट जो इसमें है, कोरोजन को मिनिमाइज कर सकते हैं। Corrosion can be minimise, corrosion को मिनिमाइज कर सकते हैं, minimize by sacrificial, by number 1 sacrificial anodic protection and impressed current method and impressed current cathodic protection, cathodic protection. ये दो मेथड है जिससे हम कोरोजन को क्या कर सकते हैं, रोक सकते हैं। अब सेक्रीफिशियल का मतलब हो गया सेक्रीफाइस करना, एनोडिक प्रोटेक्शन का मतलब हो गया, देखिए जब मेटल का कोरोजन होता है तो मेटल एनोड का काम करता है, एनोड का काम करेगा यानी कि मेटल वीक होगा, वहां पर ऑक्सीडेशन होगा, ठीक है ना। एनोड का काम क्या है, एनोड होता है जहां पर ऑक्सीडेशन होती है और मेटल क्या होता है, वीक पड़ जाता है, तो वहां से कोरोजन होता है। तो सेक्रीफिशियल एनोडिक प्रोटेक्शन, इस जो मेटल जो कि एनोड का काम कर रहा था, ठीक है ना, उसको एनोड को ही खत्म कर दिया जाए, वहां पर एक दूसरा एनोड लगा दिया जाए, यानी कि दूसरा मेटल को वहां पर लगा दिया जाए, चिपका दिया जाए, और इससे क्या होगा, उस मेटल की का प्रोटेक्शन हो जाएगा और उसके बदले में दूसरा मेटल जो इस पर लगाया जाएगा, जो एनोड का काम करेगा, वो अपने आप को सेक्रीफाइस कर देगा। तो ये सेक्रीफिशियल एनोडिक प्रोटेक्शन होता है। इंप्रेस करंट मेथड क्या होता है इसे भी अभी बताएंगे। तो वन बाय वन ध्यान से इसको समझते हैं, ठीक है ना। कैसे समझेंगे वो क्लियरली देखिए। पहला मेथड है sacrificial anodic protection, number 1 है सेक्रीफिशियल एनोडिक प्रोटेक्शन।
Sacrificial anodic protection. This method is use for, है क्या ये? This method mainly use for protection of underground pipelines, underground pipelines made by metals, जो कि मेटल्स की बनी होती है, चाहे वो आयरन की पाइपलाइन हो, चाहे वो एल्यूमिनियम की पाइपलाइन हो, चाहे वो कॉपर की पाइपलाइन, ठीक है ना। यह मेथड मेनली यूज किया जाता है अंडरग्राउंड पाइपलाइन को सेव करने के लिए, सुरक्षित करने के लिए। अब क्या होता है देखिए इसमें, ठीक है, होता क्या है एक्चुअल में, इसको डायग्रामेटिकली हम एक्सप्लेन करते हैं। मान लीजिए अंडरग्राउंड है, इसके अंदर पाइपलाइन को बिछा दिया जाता है, राइट, पाइपलाइन को बिछा दिया जाता है अंडरग्राउंड में। तो यहाँ पर आयरन की पाइपलाइन यानी कि लोहे की पाइपलाइन को यहाँ पर बिछा दिया जाता है, ठीक है। अब इस लोहे की पाइपलाइन में क्या होता है, इस लोहे की पाइपलाइन में ये क्या हो गया, iron pipeline, iron pipeline, right. इसके चारों तरफ जो है ये क्या है स्टूडेंट्स, इसके चारों तरफ जो है सॉइल है, यहां पर भी सॉइल है, क्योंकि चारों तरफ ये किससे दबा हुआ है, सॉइल से दबा हुआ है, मिट्टी से दबा हुआ है, यानी कि मिट्टी इसके चारों तरफ प्रेजेंट है। तो ये जो सॉइल है, मिट्टी है, ये किसका काम करती है, Soil act as electrolyte. Soil का काम क्या होगा, इलेक्ट्रोलाइट का काम करना होगा, क्योंकि सॉइल में करंट बहुत तेजी से लगता है स्टूडेंट्स, मिट्टी के अंदर कोई करंट पास होता है वो करंट को फ्लो कराता है, इलेक्ट्रोलाइट का काम करेगा, ड्राई इलेक्ट्रोलाइट का काम करेगा। और आयरन की पाइपलाइन क्या होती है, देखिए कुछ तो ये है एयर के कांटेक्ट में, कांटेक्ट टू एयर, यानी कि हाई ऑक्सीडेटेड एरिया, और यहां पर ये जो पूरी पाइपलाइन जो मिट्टी के अंदर दबी हुई है ये क्या हो जाएगी, लेस O2 area, यानी कि ये बन जाएगा क्या, एनोड। ये तो हो जाएगा नेगेटिव टर्मिनल स्टूडेंट्स, ये हो जाएगा नेगेटिव टर्मिनल और ये हो जाएगा पॉजिटिव टर्मिनल। अब यहां से देखना है, ये पूरा एक इलेक्ट्रिकल सेल की तरह से काम करने लगता है, ठीक है। तो यहां पर इसको हमें सेव करना है, बचाना है, तो इसके लिए क्या करेंगे, एक ऐसा मेटल ले लेंगे to save, to protect underground pipelines, use a sacrificial metal, a sacrificial metal like zinc, zinc का यूज कर सकते हैं, मैग्नीशियम का यूज कर सकते हैं, एसेट्रा, ठीक है ना, जिस which have more electrode potential, जिसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ज्यादा होगा as iron, as compare to the iron, iron के मेटल से उसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ज्यादा होना चाहिए। Underground pipeline act as electrical cell, electrical cell की तरह से काम करना शुरू कर देती है, बिहेव्स लाइक एनोड, यानी कि नेगेटिव टर्मिनल कैसे काम करती है मैंने अभी बता दिया आपको, ठीक है ना। Soil act as, here soil act as an electrolyte, soil का काम कैसा होगा, इलेक्ट्रोलाइट का काम करना शुरू हो जाएगा। और मेटल डिग्रेड, मेटल यहां पर जो आयरन का मेटल जो होगा ये क्या होने लगेगा, डिग्रेड होना शुरू हो जाएगा और ऑक्सीडाइज होना शुरू हो जाता है, ठीक है, ऑक्सीडाइज होना शुरू हो जाता है, ये 2 पॉजिटिव 2 इलेक्ट्रॉन्स रिलीज होना शुरू हो जाती है। अब इसको बचाने के लिए क्या करते हैं, एक सेक्रीफिशियल मेटल को लेते हैं, यानी कि जो इससे ज्यादा रिएक्टिव होगा वो इस अंडरग्राउंड पाइपलाइन से जोड़ दिया जाता है। सेक्रीफिशियल मेटल को यहां पर अंडरग्राउंड बरीड कर देते हैं, यानी कि दबा दिया जाता है, और इसको कनेक्ट कर देते हैं किससे, इसका कनेक्शन हम कर देते हैं किससे, इससे।
इलेक्ट्रिकल वायर से कनेक्ट कर दिया जाता है, ठीक है ना। ये क्या हो गया, sacrificial metal, sacrificial metal zinc हो सकता है, मैग्नीशियम हो सकता है, बरीड अंडरग्राउंड, ठीक है ना। यूज सेक्रीफिशियल मेटल, तो यहां पर क्या हो, sacrificial metals which are more electronegative connect to iron pipelines, iron pipeline से कनेक्ट कर देते हैं। तो ये जो सेक्रीफिशियल मेटल होगा स्टूडेंट्स, ये क्या होने लगेगा, अपने आप को कोरोइड करना शुरू कर देगा, इसका कोरोजन बच जाएगा, ठीक है ना। मान लीजिए मैग्नीशियम है, यहां पर मैग्नीशियम कोरोजन स्टार्ट कर देता है और इसका आयरन का कोरोजन रुक जाता है। Sacrificial metal get oxidize and corroded, iron corrosion gets stopped। जो सेक्रीफिशियल मेटल है उसका कोरोजन हो जाएगा और आयरन का कोरोजन क्या हो जाएगा, रुक जाएगा, इसका ऑक्सीडेशन होना शुरू हो जाएगा और ये कोरोजन हो जाएगा, उसको रोक लेगा, ठीक है ना। तो इस तरह से यहां पर सेक्रीफिशियल प्रोटेक्शन से, सेक्रीफिशियल एनोड से हम क्या कर सकते हैं, आयरन की पाइपलाइन को सेव कर सकते हैं। यह मेथड सेक्रीफिशियल एनोडिक प्रोटेक्शन होता है। एनोड को हमने सेक्रीफाइस होने से बचा लिया और न्यू एनोड यहां पर लगा दिया। ये क्या हो जाएगा, न्यू एनोड का काम करेगा और आयरन की पाइपलाइन को सेव कर देगा। अब दूसरा मेथड समझे, सेकंड मेथड क्या है, तो सेकंड मेथड है using impress current cathodic protection. Second है using impress current cathodic protection, cathodic प्रोटेक्शन है। इंप्रेस करंट मेथड क्या है, अब इसे भी समझते हैं। देखिए अंडरग्राउंड पाइपलाइन है, ठीक, यहां पर अंडरग्राउंड का डायग्राम बना दिया है हमने, यहां पर पाइपलाइन शो कर दी, जो पाइपलाइन हमें सेव करनी है जो कि एक्टिव मेटल की बनी हुई है, ठीक है ना। ये पाइपलाइन हो गई यहां पर। अब इस पाइपलाइन को हमें सेव करना है, तो इसको सेव करने के लिए क्या करते हैं हम, एक <coughs> जो सॉइल के अंदर या तो ग्रेफाइट लेते हैं, ग्रेफाइट को दबा दिया जाता है, या फिर आयरन स्क्रैप को, ग्रेफाइट या फिर आयरन स्क्रैप को अंदर दबा दिया जाता है, ठीक है ना। और इसका कनेक्शन हम करते हैं, इसे जोड़ देते हैं इससे आयरन की पाइपलाइन से कनेक्शन कर देते हैं इसका, किससे, एक बैटरी से कनेक्शन कर देते हैं। यहां से वायर जोड़ा हमने, बैटरी से कनेक्शन कर दिया। देखिए ये एनोड का काम करता है आयरन पाइपलाइन, यानी कि इसमें से इलेक्ट्रॉन रिलीज होने वाला है। आयरन पाइपलाइन जब जोड़ते नहीं है तो आयरन क्या होता है, ऑक्सीडाइज का काम करता है, इलेक्ट्रॉन्स यहां से रिलीज होते हैं। इलेक्ट्रॉन जब रिलीज होना चाहते हैं तो यहां से उल्टी डायरेक्शन में अगर हम इसको इलेक्ट्रॉन भेज दे, पाइपलाइन के अंदर ही इलेक्ट्रॉन को भेज देते हैं, तो इलेक्ट्रॉन जो रिलीज होने वाला है और इलेक्ट्रॉन जो बाहर से आ रहा है वो एक दूसरे को रिपेल करेगा, इलेक्ट्रॉन्स रिपेल्स ईच अदर, तो इलेक्ट्रॉन को निकलने से बचा लिया जाएगा। यानी कि इंप्रेस करंट का मतलब होता है करंट को इसके अंदर फेंका जाता है, राइट। यहां से बैटरी का कनेक्शन कर देते हैं। बैटरी का कनेक्शन जो होता है, देखिए बैटरी का टर्मिनल ये होता है, एक पॉजिटिव टर्मिनल एक नेगेटिव टर्मिनल। तो यहां से बैटरी का कनेक्शन कर देते हैं, नेगेटिव टर्मिनल और पॉजिटिव टर्मिनल। पॉजिटिव टर्मिनल जो है यहां पर आयरन स्क्रैप या फिर ग्रेफाइट से जोड़ देते हैं एक terminal, positive terminal, negative terminal pipeline से जोड़ देते हैं। तो यहां से इलेक्ट्रॉन्स क्या होंगे, यहां की तरफ भागेंगे, ठीक है ना, यहां यानी कि पाइपलाइन में जाएंगे, पाइपलाइन से जैसे ही इलेक्ट्रॉन निकलना चालू करेंगे वो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन को क्या कर देगा, रिपेल कर देगा और वहीं रोक देगा, ठीक है। ये सॉइल इसके चारों तरफ है जो कि इलेक्ट्रोलाइट का काम करेगी, तो सॉइल का काम क्या होगा, इलेक्ट्रोलाइट का काम करना पड़ेगा। आयरन स्क्रैप, अब इसको समझाने के लिए कैसे इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं, underground pipeline, underground pipelines can also be protected by using impress cathodic current through external battery in pipelines. Number one point, for this scraped iron, iron के बारीक बारीक पिसे हुए टुकड़े या फिर ग्रेफाइट बरीड अंडरग्राउंड दबा दिया जाता है। Connect to wire with battery, battery से कनेक्ट कर देते हैं पॉजिटिव टर्मिनल से, ठीक है। The negative terminal of battery, external battery होगी ये, connect to iron pipe lines through wire, wire से कनेक्ट कर दिया जाता है, ठीक है ना। अब इससे क्या होगा, वायर से जब कनेक्ट करेंगे तो इलेक्ट्रॉन्स are through, electrons को फेंके जाएंगे, यानी कि नेगेटिव टर्मिनल हो जाएगा, electron electron repel, electron electron को रिपेल करेगा और आयरन का ऑक्सीडेशन क्या हो जाएगा, रुक जाएगा। Thus electrons from iron gets stop to ejaculate, बाहर निकलने से रुक जाएंगे, and this terminal act as cathode, cathode बन जाएगा, not anode. अब वो एनोड नहीं रहेगा, तो ऑक्सीडेशन ऑफ आयरन यानी कि कोरोजन गेट्स स्टॉप्ड and corrosion gets stopped. बस इतना ही काफी है लिखने के लिए, और आयरन पाइपलाइन प्रोटेक्ट हो जाएगी बाय this method. तो दोनों मेथड क्लियरली आपको समझ में आ गए होंगे I think. बहुत ही इतना ज़्यादा उलझा हुआ टॉपिक नहीं था। पहला तो सेक्रीफिशियल एनोडिक प्रोटेक्शन हो गया, जिसमें हम <coughs> एक सेक्रीफाइस मेटल को लगा देते हैं, ठीक है ना, आयरन पाइपलाइन से जोड़ देते हैं, राइट, और उसको दबा दिया जाता है। दूसरा मेथड क्या हो गया, दूसरा मेथड इंप्रेस करंट मेथड हो गया, करंट को इसमें सप्लाई किया जाता है, नेगेटिव टर्मिनल से आयरन पाइपलाइन से जोड़ देते हैं। दूसरा टर्मिनल पॉजिटिव टर्मिनल क्या होता है, आयरन स्क्रैप से जोड़ देते हैं, ग्रेफाइट का बारीक पिसा हुआ पाउडर भरकर अंडरग्राउंड भर दिया जाता है। नेगेटिव नेगेटिव टर्मिनल इस आयरन पाइपलाइन से जोड़ते हैं, तो क्या होता है, जो एक एनोड था यानी कि इलेक्ट्रॉन को रिलीज करने की कोशिश कर रहा था, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन को रिपेल करता है, इलेक्ट्रॉन को निकलने से बचा देता है, यानी कि ऑक्सीडेशन को स्टॉप कर देता है, और ये पाइपलाइन क्या हो जाती है, सेव हो जाती है, यानी कि ऑक्सीडेशन नहीं हो पाता इसका, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको सेव कर सकते हैं। देखिए अब नेक्स्ट आता है discuss the construction and the chemistry of charging and discharging of lead acid battery. Lead acid battery का कंस्ट्रक्शन बताना है, इसकी चार्जिंग प्रोसेस और डिस्चार्जिंग प्रोसेस के बारे में बताना है। And what is the secondary storage battery, secondary storage battery क्या है, write the charging and discharging reaction of lead acid battery and also write down the application of the lead acid battery. देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी <coughs> लास्ट ईयर के दोनों सेमेस्टर में आ चुका है, 2022-23 में सेकंड सेमेस्टर में भी आया, 2021-22 उससे पिछले ईयर में 21-22 में दोनों सेमेस्टर में ये क्वेश्चन आया। इस बार भी आ सकता है, नो डाउट इंपॉर्टेंट है टॉपिक, क्योंकि इसमें गिने चुने टॉपिक्स हैं और वो सारे ही इंपॉर्टेंट हैं। तो ये यूनिट छोटी भी है, इतनी ज़्यादा बड़ी नहीं है, उसको तैयारी करने के लिए आप आसानी से प्रिपरेशन इजीली कर सकते हैं। तो इसमें से लेड स्टोरेज बैटरी का भी एक क्वेश्चन बनता ही बनता है और आता ही है और आना ही है। तो क्या है lead storage battery, discuss the construction of and chemistry of charging and discharging process of the lead acid battery. तो लेड एसिड बैटरी क्या होती है, देखिए लेड एसिड बैटरी जो होती है सेकेंडरी बैटरीज होती है। तो सेकेंडरी बैटरीज क्या है, स्टार्ट करते हैं इसको कैसे लिखेंगे। सेकेंडरी बैटरीज क्या है स्टूडेंट, देखिए सेकेंडरी बैटरीज किसे कहते हैं, तो सेकेंडरी बैटरीज वो बैटरी होती है जो कि चार्जिंग और डिस्चार्जिंग दोनों प्रोसेस पर काम करती है। पहले तो बैटरी को समझ लीजिए, बैटरी होती क्या है, बैटरी एक इलेक्ट्रिकल डिवाइस है जिससे हम करंट ले सकते हैं, ठीक है ना, करंट सप्लाई करती है, यानी कि हम एक्सटर्नल सोर्स से जोड़ देते हैं तो क्या वहां पर क्या होता है कि इलेक्ट्रिसिटी बाहर निकलती है बैटरी से और वो किसी भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंस को क्या करा देती है, रन करा देती है। तो बैटरीज are, जिसमें एक नेगेटिव टर्मिनल होता है, एक पॉजिटिव टर्मिनल होता है, ठीक है ना। नेगेटिव टर्मिनल को एनोड कहा जाता है, पॉजिटिव को कैथोड कहते हैं। तो इसी तरह से सेकेंडरी बैटरीज क्या होती है, प्राइमरी बैटरी होती है, एक सेकेंडरी होती है। प्राइमरी बैटरी क्या होती है, वो कि रिचार्जेबल नहीं होती, यानी कि उसको रिचार्ज नहीं कर सकते, एक बार यूज करा उसे फेंक दिया हमने, ठीक है ना, not rechargeable होती है। जबकि सेकेंडरी बैटरी जो होती है वो बड़ी काम की होती है, आजकल इन्हीं बैटरीज का ज्यादा यूज होता है। सेकेंडरी बैटरी जो होती है, बैटरी जो होती है कॉम्बिनेशन ऑफ सेल होती है, बहुत सारे सेल को एक साथ में जोड़ दिया जाता है और अलग अलग कॉम्बिनेशन में, यानी कि <coughs> वो चाहे सीरीज में बनाया सेल को जोड़ा गया हो या फिर पैरेलल कॉम्बिनेशन में जोड़ा गया हो, तो बैटरी का कंस्ट्रक्शन कर दिया जाता है, उसमें डिफरेंट सेल होती है। अब ये जो बैटरीज होती है प्राइमरी और सेकेंडरी, सेकेंडरी बैटरी क्या होती है, सेकेंडरी बैटरी को हम रिचार्ज कर सकते हैं, यानी कि अगर जब हम इसको यूज करते हैं, जब हम इसको किसी बल्ब को रन कराने में या किसी इलेक्ट्रिकल अप्लायंस को रन कराने के लिए यूज करते हैं, तो बैटरी क्या होती है, डिस्चार्ज होती है, यानी कि वो डाउन होती जाती है। जब वो डिस्चार्ज हो जाती है कंप्लीटली तो फिर क्या होती है, उसको रिचार्ज कर देते हैं हम, एक्सटर्नल रिसोर्सेज, एक्सटर्नल चार्जर से उसे कनेक्ट कर देते हैं और फिर हम इसको आसानी से रिचार्ज कर देते हैं। तो ऐसी बैटरी जो कि रिचार्जेबल होती है, यानी कि जो डिस्चार्ज और रिचार्ज दोनों पर काम करती है, that is called the rechargeable battery, और उसी को कहते हैं सेकेंडरी स्टोरेज सेल और सेकेंडरी स्टोरेज बैटरी। तो क्या है student secondary battery? Secondary batteries, तो इसको सिंपली हम डिफाइन करेंगे, तो डिफाइन कर सकते हैं batteries, those batteries which works on both function, charging and discharging. Number one, charging and discharging are known as secondary batteries. इनको हम कहते हैं सेकेंडरी बैटरीज। लाइक एक एग्जांपल दे देते हैं, lead acid battery, lead acid battery, lead acid battery जो आप घरों में यूज करते हैं, इन्वर्टर बैटरी के कॉम्बिनेशन में यूज करते हैं, उसके अंदर H2SO4 डालते हैं ना, जैसे उसके अंदर डिस्टिल वाटर भी डाला जाता है, राइट। जब वो डाउन हो जाती है, जब डिस्चार्ज होती है, that is called the lead acid battery, वो सेकेंडरी बैटरी है। अब सेकेंडरी बैटरी स्टोरेज बैटरी होती है जो कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी को स्टोर भी करती है और इलेक्ट्रिकल एनर्जी को सप्लाई भी करती है, ठीक है ना। तो दोनों काम पे, दोनों फंक्शन पर काम करती है, यानी कि चार्जिंग और डिस्चार्जिंग दोनों फंक्शन पर काम करती है। डिस्चार्जिंग प्रोसेस पर जब ये बैटरी काम करती है तो इसमें क्या होता है, इसमें यह होता है कि डिस्चार्ज जब होगा तो क्या होगा, केमिकल एनर्जी इसके अंदर स्टोर होती है। तो केमिकल एनर्जी का कॉम्बिनेशन, केमिकल एनर्जी जो होती है वो कन्वर्ट होती है किसमें, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, ठीक है ना। तो केमिकल एनर्जी जब ये डिस्चार्ज होगी तो केमिकल एनर्जी कन्वर्ट होगी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में जब ये डिस्चार्ज होगी, राइट। और जब ये चार्ज होगी, इसको हम इस तरह से समझ सकते हैं कि इस बैटरी में देखिए, बैटरी के अंदर केमिकल एनर्जी स्टोर होती है। अगर केमिकल एनर्जी जो बैटरी के अंदर स्टोर होती है, it will be converted to electrical energy, electrical energy में कन्वर्ट अगर होती है तो इस प्रोसेस को कहते हैं डिस्चार्जिंग। डिस्चार्जिंग यानी कि ये डिस्चार्ज हो रही है, हम इसका यूज कर रहे हैं, हम इसको करंट को ले रहे हैं, we get current. अगर इलेक्ट्रिकल एनर्जी एक्सटर्नल सोर्स से उस बैटरी के अंदर डाली जाती है तो इसे कहते हैं चार्जिंग। इस प्रोसेस को क्या कह देते हैं, चार्जिंग प्रोसेस, ठीक है ना। एक्सटर्नल चार्ज जब वो डिस्चार्ज हो जाएगी तो क्या करते हैं हम, एक चार्जर लेते हैं और उससे उसे बैटरी से कनेक्ट कर देते हैं और फिर उसे यूज करते हैं, ठीक है। तो इस प्रोसेस पर काम करती है बैटरी, इसे कहते हैं सेकेंडरी बैटरीज और secondary storage battery, right. Charging and discharging reaction of lead acid battery with the application of lead acid battery, और चार्जिंग और डिस्चार्जिंग ऑफ the construction भी बताना है लेड एसिड बैटरी का। तो स्टार्ट करते हैं इसको कंस्ट्रक्शंस पे। कंस्ट्रक्शंस कैसा है इसका, right. Constructions of lead acid battery, constructions of lead acid battery जो कि सेकेंडरी बैटरी। कंस्ट्रक्शंस करने बताने के लिए देखिए बहुत ध्यान से इसको कंस्ट्रक्शन को समझना है। अक्सर ये डायग्राम एग्जाम में कट जाता है। 12 वोल्ट की ये बैटरी होती है और ये 2-2 वोल्ट के इसके अंदर सेल का कॉम्बिनेशन होता है। इसमें इलेक्ट्रोड्स कौन से होते हैं, ठीक है ना, इलेक्ट्रोड और प्लेट्स कौन सी होती है। इसमें दो तरह के इलेक्ट्रोड्स होते हैं, एक तो लेड का इलेक्ट्रोड होता है, एक होता है लेड डाइऑक्साइड का इलेक्ट्रोड। तो कंस्ट्रक्शन इसको कैसे बता सकते हैं हम, देखिए एक इसके अंदर एक आउटर कवर होता है और ये हार्ड प्लास्टिक का बना हुआ होता है, एक हार्ड प्लास्टिक का कवर होता है, राइट। के अंदर हार्ड प्लास्टिक का कवर जो है, ये हार्ड प्लास्टिक का कवर होता है जिसके अंदर इलेक्ट्रोड और इलेक्ट्रोलाइट को फिक्स कर दिया जाता है। अब इसके अंदर जो है दो तरह के इलेक्ट्रोड्स होते हैं, ठीक है ना। पहला इलेक्ट्रोड जो होता है इसमें वो होता है इसका लेड का, और इससे ही कनेक्टेड कुछ प्लेट्स होती हैं, और वो प्लेट्स कौन सी होती है, लेड की प्लेट होती है। लेड का इलेक्ट्रोड और इससे ही कनेक्टेड लेड की प्लेट कितनी होती है, देखिए इलेक्ट्रोड के साथ में जो होती है 5 प्लेट होती है, यानी कि टोटल 6 हो जाती है। तो 1 2 3 4 5 एंड 6, तो 6 के कॉम्बिनेशन में होती है, राइट। यानी कि एक तो इलेक्ट्रोड हो गया, 1 2 3 4 5 6, 6 से ज्यादा नहीं बनानी है आपको स्टूडेंट, अगर 6 से ज्यादा बनाते हैं तो कट जाएगा एग्जाम में डायग्राम। दूसरा क्या होता है, दूसरा इसके अंदर होता है इलेक्ट्रोड लेड डाइऑक्साइड PbO2, और इससे जुड़ी हुई भी क्या होती है, प्लेट्स होती है, और वो किसकी होती है, PbO2 की होती है। और ये भी कितने होती है नंबर्स में, 6 होती है। लेकिन कंडीशन क्या है स्टूडेंट्स, एक तरह की प्लेट्स और इलेक्ट्रोड दूसरी तरह की प्लेट्स और इलेक्ट्रोड से बिल्कुल भी टच नहीं करने चाहिए, वो बिल्कुल भी टच नहीं करना है। यानी कि ये वाली इलेक्ट्रोड जो है प्लेट्स और इससे बिल्कुल भी टच ना हो। देखो अलग अलग है, बिल्कुल सेपरेट बनाई है मैंने। यहां पर देखेंगे तो ये सब एक दूसरे से कनेक्टेड है और ये भी एक दूसरे से कनेक्टेड है, लेकिन लेड वाली प्लेट्स जो है ये लेड इलेक्ट्रोड होता है, ठीक है ना। और ये कैसा, ये कौन सा इलेक्ट्रोड है, ये PbO2, ये एनोड है और वो क्या है, कैथोड है। ये एक दूसरे से बिल्कुल भी कनेक्ट नहीं होने चाहिए। अब इसको पूरी तरह से कवर अप कर दिया जाता है, पूरी तरह से इसको ढक दिया जाता है, ठीक है। और यहां पर वाटर भरने के लिए पॉइंट्स लगा दिए जाते हैं, और इसके अंदर जो होता है चारों तरफ भर दिया जाता है इलेक्ट्रोलाइट, जो कि एसिड होता है। एसिड इसमें एक्ट करता है, भर दिया जाता है, जो कि इलेक्ट्रोलाइट का काम करेगा।
यहाँ पर पूरी बैटरी के अंदर 21% सल्फ्यूरिक एसिड भर दिया जाता है। तो यहाँ पर पूरी बैटरी को सल्फ्यूरिक एसिड से भर के दिखा दें। तो ये क्या है, यह है 21% H2SO4 जो कि इलेक्ट्रोलाइट का काम करेगा। इसमें दो इलेक्ट्रोड होते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल, राइट। लेड है और लेड डाई ऑक्साइड है। <coughs> ये एनोड हो जाएगा और ये क्या होता है, कैथोड। एक नेगेटिव टर्मिनल है और एक है पॉजिटिव टर्मिनल, राइट। तो एनोड और कैथोड, लेड और लेड, और ये प्लास्टिक हार्ड कवर है, प्लास्टिक हार्ड कवर। ये जो है लेड एनोड है और लेड प्लेट्स है, PB plates. और इसी तरह से ये जो हो जाएगी, ये क्या है, PbO2 plates, PbO2 की प्लेट्स होगी। तो कंस्ट्रक्शन समझ में आ गया होगा स्टूडेंट्स, एनोड और कैथोड क्या है इसमें। एनोड इसमें लेड है, lead with lead plates 6 in numbers. इसी तरह से ये क्या होगा, एनोड हो जाएगा। सेकंड है lead with lead dioxide plates, ये भी 6 इन नंबर्स होती है, ठीक है ना, ये भी 6 नंबर्स में होती है, 6 इन नंबर्स। और ये हो जाएगा कैथोड। थर्ड इसके अंदर प्लास्टिक हार्ड कवर है, प्लास्टिक हार्ड कवर। चौथा इसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट भरा जाता है, इलेक्ट्रोलाइट है 21% H2SO4। तो ये इसका पूरी तरह से डायग्राम हो गया। अब इसका कंस्ट्रक्शन हो गया, डायग्राम हो गया लेड एसिड बैटरी का। अब इसमें स्टार्ट करते हैं इसकी केमिकल। अब ये लेड एसिड बैटरी होती क्या है? Lead acid battery secondary storage battery है, पीबी एसिड बैटरी, ठीक है ना, सेकेंडरी स्टोरेज बैटरी है, सेकेंडरी स्टोरेज बैटरी है, which Works both function, दोनों ही फंक्शन पर काम करती है, चार्जिंग एंड डिस्चार्जिंग, ठीक है ना। बेसिक प्रिंसिपल क्या है इसका? Basic principle of this battery, basic principle ये है कि ये पीबी एसिड बैटरी जो होती है दोनों ही फंक्शन पर काम करती है, charging and discharging. Act as charging and discharging, both function. Basic principle short में लिख देते हैं इसका। देखिए जब डिस्चार्जिंग होगी बोथ फंक्शन पर काम करेगी ये। ड्यूरिंग डिस्चार्जिंग प्रोसेस, जब ये डिस्चार्जिंग प्रोसेस होगा इसका, तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो होगी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्टेड टू, जब ये डिस्चार्ज होगी तो केमिकल एनर्जी का कन्वर्जन किसमें होगा, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में होगा। During discharging process chemical energy जो कि स्टोर्ड होती है बैटरी के अंदर changes to electrical current, electrical current where during charging process, during charging electrical energy stored supply to battery and stored in chemical energy, chemical एनर्जी। ठीक है, ये इसका बेसिक प्रिंसिपल हो गया। अब इसको शॉर्ट में हम कैसे लिख सकते हैं इसमें, देखिए केमिकल एनर्जी का कन्वर्जन इलेक्ट्रिकल करंट में हो जाता है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्जन हो जाता है। और ये कब होगा, जब केमिकल एनर्जी हम जो बैटरी के अंदर स्टोर होती है उससे जब हम यूज करते हैं, तो जब हम, इसका मतलब क्या हुआ, डिस्चार्जिंग प्रोसेस हुआ, हम उसको यूज कर रहे हैं, उस करंट को हम यूज कर रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगा, डिस्चार्जिंग। और जब इलेक्ट्रिकल एनर्जी बाहर से डाली जाती है तो इसको फिर क्या करते हैं हम, रिचार्ज करते हैं। तो चार्जिंग और रिचार्जिंग। ठीक है, अब इसमें दोनों ही केमिकल रिएक्शंस को देख लेते हैं। प्रोसेसिंग क्या होगी, प्रोसेसिंग कैसी होगी, प्रोसेसिंग कैसे होगी। नंबर वन, पहला डिस्चार्जिंग प्रोसेस लेते हैं, पहला डिस्चार्जिंग प्रोसेस लेते हैं। डिस्चार्जिंग प्रोसेस जब हम केमिकल एनर्जी का कन्वर्जन इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कर रहे हैं, क्या होता है, केमिकल एनर्जी को हम कन्वर्ट कर रहे हैं इलेक्ट्रिकल करंट में, राइट। अब इसमें क्या होता है कि एनोड और कैथोड क्या होता है, तो देखिए एनोड और कैथोड क्या होंगे, तो एनोड क्या है इसके अंदर, इसमें लेड जो है वो एनोड हो जाएगा, और कैथोड का काम क्या होगा, तो लेड डाइऑक्साइड इसमें कैथोड होगा। केमिकल रिएक्शंस क्या क्या होगी, तो एनोड पर क्या होगी और कैथोड पर क्या होगी। तो पहले एनोड की केमिकल रिएक्शन समझते हैं। एनोड पर क्या होगी, एनोड पर क्या होगी स्टूडेंट्स, लेड प्लेट जो होगी ये क्या काम करेगा, लेड 2 पॉजिटिव और 2 इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज कर देगा, ठीक है ना, लेड 2 पॉजिटिव और 2 इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज कर देगा, परफॉर्म ऑक्सीडेशन, यहां पर ये ऑक्सीडेशन रिएक्शन होगी। उसी दौरान जब अब कैथोड पर कौन सी रिएक्शन होगी, इसमें चार्जिंग प्रोसेस में कैथोड पर कैसी रिएक्शन होगी, एनोड और कैथोड पर क्या क्या रिएक्शन होगी ये समझ लीजिए। देखिए इसमें इलेक्ट्रोलाइट्स भरा हुआ है, इलेक्ट्रोलाइट्स भरा हुआ है और वो क्या है, H2SO4, H2SO4 anode जो कि नेगेटिव टर्मिनल का काम करेगा, कैथोड जो कि पॉजिटिव टर्मिनल का काम करेगा, राइट। इसमें H2SO4 जो भरा हुआ है वो डिवाइड होना शुरू हो जाएगा, वो टूटना चालू हो जाएगा, H2SO4 ये टूट जाएगा, इसके दो मॉलिक्यूल्स टूटेंगे 4 हाइड्रोजन आयंस में, और 2 सल्फेट आयन में टूट जाएंगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड को लिख सकते हैं। अब क्या होगा, ये जो लेड 2 पॉजिटिव है ये क्या काम करेगा, ये एक्टिव होगा और सल्फेट आयंस जो है यहां लेड 2 पॉजिटिव की तरफ मूव करना शुरू कर देंगे और ये बनना शुरू हो जाएगा लेड सल्फेट। ठीक है, लेड सल्फेट बनना शुरू हो जाएगा। एक्चुअल में होता क्या है, बैटरी के अंदर जब लेड की प्लेट्स हैं और लेड डाइऑक्साइड की प्लेट्स हैं तो क्या होता है स्टूडेंट्स, लेड वाला और लेड 6 प्लेट होती है, ठीक है ना। ये मैंने वैसे ही रफली डायग्राम बना दिया। यहां पर 4 हाइड्रोजन आयंस हो जाएंगे, 2 सल्फेट आयन हो जाएंगे। तो जैसे ही लेड 2 पॉजिटिव आयन बनते हैं, इलेक्ट्रॉन्स कहाँ भागते हैं, बाहर की तरफ भागते हैं। तो एक सल्फेट आयन क्या होता है, इधर की तरफ भागता है लेड की प्लेट की तरफ, और वो लेड से रिएक्शन करके क्या बनाना शुरू कर देता है, लेड सल्फेट, यानी कि उस प्लेट पर लेड सल्फेट की लेयर जमना शुरू हो जाती है। अब कैथोडिक रिएक्शन में क्या होगी, देखिए कैथोडिक रिएक्शन पर, यानी कि एट कैथोड, कैथोड क्या है स्टूडेंट्स, कैथोड लेड डाइऑक्साइड है, यानी कि PbO2 है। PbO2 वाली टर्मिनल पर क्या रिएक्शन होगी, यहां पर लेड डाइऑक्साइड है यानी कि PbO2 है, 4 हाइड्रोजन और 2 सल्फेट में से एक सल्फेट यहां चिपक गया लेड पर, बचा एक सल्फेट और 4 हाइड्रोजन बचे। तो 4 हाइड्रोजन कहां की तरफ मूव करेंगे, लेड डाइऑक्साइड की तरफ मूव करना शुरू कर देंगे, और इलेक्ट्रॉन्स वहां से घूमता हुआ कहां पहुंचेगा, लेड डाइऑक्साइड की तरफ पहुंचेगा। अब ये सब आपस में रिएक्शन करके क्या बना लेंगे, लेड 2 पॉजिटिव आयंस में टूट जाएगा, ठीक है ना, और 2H2O बन जाएगा। तो ये थर्ड केमिकल रिएक्शन थी और ये हो जाएगी फोर्थ, और इसे कहेंगे अब रिडक्शन रिएक्शन। तो ऑक्सीडेशन रिडक्शन दोनों ही रिएक्शन होती है। अब यहां पर 4 हाइड्रोजन भी यहां पर क्या हो गए, इन्वॉल्व हो गए, एक सल्फेट आयन यहां पर इन्वॉल्व हो गया था, एक सल्फेट आयन बचा है, तो दूसरा सल्फेट आयन जो है वो उस वाली प्लेट पर, यानी कि लेड डाइऑक्साइड जिसका लेड 2 पॉजिटिव आयन में कन्वर्जन हो गया, इससे रिएक्शन कर बैठता है और इस पर भी लेड सल्फेट बनना शुरू हो जाता है। तो एक चीज आपने देखी स्टूडेंट्स, चार्जिंग प्रोसेस में कैथोड और एनोड की रिएक्शन दोनों ही कैसी हुई, दोनों ही प्लेट पर जो है एक सल्फेट की लेयर जमना शुरू हो जाती है। यहां पर भी, यहां पर भी, यहां पर भी, सारी प्लेट्स पर क्या होने लगता है, लेड सल्फेट बनना शुरू हो जाता है।
ठीक है। ओवरऑल केमिकल रिएक्शन इसकी देखें हम, जब सबको हम जोड़ देंगे तो ओवरऑल केमिकल रिएक्शंस क्या निकल कर आई, कैथोड और एनोड दोनों को जोड़ देते हैं, ओवरऑल केमिकल रिएक्शंस आई। देखिए लेड था, लेड डाइऑक्साइड था, इलेक्ट्रोलाइट टूटा 4 हाइड्रोजन्स में और 2 सल्फेट आयन में टूटा, ठीक है ना। दोनों का, इसका भी लेड सल्फेट बन गया और इसका भी लेड सल्फेट बना, यानी कि 2 मॉलिक्यूल्स लेड सल्फेट के बन गए, 2 वाटर मॉलिक्यूल बने और बदले में आपको क्या मिला, करंट मिला। और बैटरी क्या हो जाती है, एग्जॉस्ट हो जाती है, यानी कि सारी प्लेट्स जो है जब when all lead and lead dioxide electrodes and plates are covered by sulfate to form lead sulfate, then chemical reactions are stopped and current supply stopped, thus battery exhausted. Battery exhaust कर देगी और करंट मिलना हमें बंद हो जाएगा। Now recharge it. अब इसको रिचार्ज करने का नंबर आ जाता है। रिचार्ज प्रोसेस में, चार्जिंग प्रोसेस में क्या होगा स्टूडेंट्स, चार्जिंग प्रोसेस में जो होता है बिल्कुल रिवर्स हो जाती है टर्मिनल। तो चार्जिंग प्रोसेस में क्या होता है, यूज एक्सटर्नल चार्जर, external charger की हेल्प से रिचार्ज the battery. अब यहां पर टर्मिनल्स चेंज हो जाते हैं। एनोड जो पहले था वो क्या बन जाता है, कैथोड बन जाता है, और कैथोड क्या बन जाता है, एनोड बन जाता है। अब एनोड क्या हो जाएगा, लेड डाइऑक्साइड बन जाएगा, और कैथोड क्या हो जाएगा, लेड प्लेट्स बन जाएगी, ठीक है ना। सारी एक्टिविटीज चेंज हो जाती है क्योंकि उल्टे टर्मिनल से हमने क्या करने देना पड़ता है, करंट देना पड़ता है। अब इसमें जो है चार्जिंग प्रोसेस में कैसे कैसे रिएक्शन होगी, देखिए कैथोड की रिएक्शंस क्या होगी, कैथोड की रिएक्शंस क्या होगी पहले वो समझा देते हैं। तो कैथोड की एट कैथोड, पहले कैथोड की रिएक्शंस लेते हैं। देखिए पहले कैथोड क्या था, लेड डाइऑक्साइड था। अब कैथोड क्या है, लेड प्लेट्स है, लेड है। कैथोड पर क्या होगी देखिए रिएक्शन, यानी कि इसमें रीस्टोर होना है लेड का, राइट। तो कैथोड पर रिएक्शंस क्या होगी, कैथोड पर बना हुआ है क्या, लेड सल्फेट, और एनोड पर भी लेड सल्फेट बना हुआ है, PbSO4 बना हुआ है। अब यहां पर कैथोड पर क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स को देना है, इलेक्ट्रॉन्स क्या है यहां पर दिए जाते हैं। तो जैसे ही इलेक्ट्रॉन्स इस पर देते हैं, लेड क्या हो जाता है, रिस्टोर हो जाता है, और इससे सल्फेट आयंस बाहर हो जाती है। सल्फेट आयन क्या हो जाएंगे, बाहर हो जाएंगे, राइट। अब एनोड पर क्या रिएक्शन होगी, देखिए एनोड पर भी रिएक्शन देख लेते हैं। एट एनोड, एनोड जो कि लेड डाइऑक्साइड, इस पर भी सल्फेट, लेड सल्फेट पूरी तरह से जमा हुआ है, ठीक है ना। लेड सल्फेट यहां पर भी क्या है, चिपका हुआ है, और दो वाटर मॉलिक्यूल्स इसके अंदर होंगे बैटरी के अंदर, राइट। अब ये क्या होता है, लेड डाइऑक्साइड में टूट जाता है, लेड डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाएगा स्टूडेंट्स, और चार हाइड्रोजन आयंस यहां से निकल जाते हैं, राइट। एक सल्फेट आयन यहां से निकलेगा, PbSO4, चार हाइड्रोजन हो गए यहां पर, एक सल्फेट आयंस यहां से भी रिलीज होगा, राइट, और प्लस दो इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है ना। ओवरऑल केमिकल रिएक्शंस की देखते हैं, ओवरऑल नेट केमिकल रिएक्शंस क्या हो जाएगी इसकी, तो ओवरऑल केमिकल रिएक्शन इसकी होगी, देखिए दो इलेक्ट्रॉन से दो इलेक्ट्रॉन काट देंगे तो 2 PbSO4 plus 2H2O, ये मिलकर लेड का भी रिस्टोर हो गया, लेड डाइऑक्साइड भी रिस्टोर हो गया, 4 हाइड्रोजन आयंस बने और 2 इसमें सल्फेट आयन बने, और प्लस इसको हमने energy the by the external source. Last में आता है एसिड रिस्टोर, लेड का इलेक्ट्रोड को तो रिस्टोर हो गया, तो all electrodes are restored, electrode फिर उसी कंडीशन में आ गए। एसिड रिस्टोर, एसिड रिस्टोर कैसे होगा? देखिए 4 हाइड्रोजन आयंस वहां दिखाई दे रहे हैं, 2 सल्फेट आयन दिखाई दे रहे हैं, ये आपस में रिएक्शंस करके क्या बना लेंगे H2SO4, जो कि टूटा था, एसिड कम हो गया था चार्जिंग प्रोसेस, डिस्चार्जिंग प्रोसेस में, अब एसिड फिर उतना ही आता है। इसलिए हम बैटरी को जब यूज करते हैं तो एसिड भी दोबारा से नहीं डालते हैं स्टूडेंट्स, एसिड को फिर दोबारा से डालना नहीं पड़ता, सिर्फ उसमें जो है वाटर कम होता है, वाटर कम हो जाता है तो उसको बढ़ाने के लिए क्या कर देते हैं, इसके अंदर डाल दिया जाता है डिस्टिल्ड वाटर, ठीक है ना, डिस्टिल्ड वाटर इसमें डाल देते हैं बैटरी में, तो यहाँ पर एसिड भी रिस्टोर हो गया स्टूडेंट्स। अब इसकी एप्लीकेशन, तो यहाँ पर जो है चार्जिंग और डिस्चार्जिंग दोनों प्रोसेस लेड एसिड बैटरी का क्लियर हो गया होगा स्टूडेंट्स आपको। अब नेक्स्ट आता है इसमें applications of lead acid battery. Lead acid battery के एप्लीकेशंस क्या है? देखिए लेड एसिड बैटरी की एप्लीकेशन, पहली एप्लीकेशन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यूज होता है in domestic purpose, in domestic electricity supply, domestic electrical supply में यूज किया जाता है। Use in motor vehicles, motor vehicles में, ठीक है ना, कार्स है, कार्स में यूज की जाती है, मोटरसाइकिल में वगैरह वगैरह यूज की जाती है। Use in heavy vehicles, heavy vehicles में यूज की जाती है, ट्रैक्टर्स में, ट्रक्स में वगैरह वगैरह वहां यूज की जाती है। बाय Combination of solar panels with lead acid solar panels से कंबाइन करके हम यूज कर सकते हैं, सोलर एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देते हैं। तो यहाँ पर इसकी एप्लीकेशंस हो गई, बहुत सारी एप्लीकेशंस है, आप और एप्लीकेशंस याद कर सकते हैं। तो ये आपका हो गया स्टूडेंट्स। अब एक क्वेश्चन और बचता है, वो और बता दें आपको। देखिए गैल्वेनाइजेशन एंड इलेक्ट्रोप्लेटिंग, ये वाला क्वेश्चन बचता है। Discuss the difference between anodic and cathodic metallic coating. Anodic और metallic, anodic and cathodic metallic coating. Explain the process of galvanizing and electroplating. Galvanizing and electroplating को एक्सप्लेन करना है। What will happens if an iron ship travelling the sea in attached through an insulated metallic wire to a small sheet of magnesium. ठीक है ना, ये 2022-23 में आया हुआ है कि एक आयरन शिप जो है ट्रैवल कर रहा है पानी में, तो उसमें उससे जुड़ा उसको कनेक्ट कर देते हैं एक मैग्नीशियम वायर से। क्यों कनेक्ट करते हैं मैग्नीशियम वायर से? इसलिए कनेक्ट कर देते हैं कि आयरन की बॉडी होती है, ठीक है ना, शिप की या अलग अलग दूसरे मेटल की शिप होती है बनी हुई, तो वो पानी के अंदर ट्रैवल कर रही है, पानी वहां पर मौजूद है, मॉइस्चर बहुत ज्यादा है, पानी नमी बहुत ज्यादा है और एटमॉस्फेरिक कंडीशन सारी एक्टिव हो रही है वहां पर, तो वो क्या होगा, उस मेटल का क्या होने लगता है, जंग लगना शुरू हो जाता है। तो उस शिप को जंग ना लगे तो उससे क्या करते हैं कि उस शिप को अटैच कर दिया जाता है इंसुलेटेड मेटेलिक वायर से, ठीक है ना, मेटेलिक वायर से कनेक्ट कर दिया जाता है और एक मैग्नीशियम जो मेटल है उसका पीस से कनेक्ट करके उसको जोड़ दिया जाता है। इससे क्या होता है, मैग्नीशियम जो है सेक्रीफिशियल मेटल का काम करता है और वो आयरन को या उस मेटल को कोराइड होने से रोक लेता है जो कि शिप बना हुआ है। तो इससे कंपैरिजन क्या होता है, मैग्नीशियम का कोरोजन हो जाता है, उसका रुक जाता है। अब यहां पर बात करते हैं कि एनोडिक और कैथोडिक मेटेलिक कोटिंग क्या होती है। कोटिंग क्या है? देखिए कोटिंग का यूज हम इसलिए करते हैं कि किसी मेटल का कोरोजन से रोकना है, कोरोजन ना हो, मेटल को रोकना होता है। तो इसको मेटल को रोकने के लिए हम कोटिंग का यूज करते हैं। कोट का मतलब होता है एक पतली लेयर किसी केमिकल की उस किसी सरफेस पर अप्लाई कर देना है। जैसे कि हम व्हाइट वॉश करते हैं तो व्हाइट वॉश में क्या होता है, कलरिंग एजेंट्स का यूज करते हैं हम, ठीक है ना, वो वॉल पर कोट चढ़ा देते हैं। इसी तरह से हम एक ऑयल की भी कोट चढ़ा सकते हैं। ऑयल को हम किसी सरफेस पर रब कर देते हैं तो एक ऑयल की फिल्म चढ़ जाती है, यानी कि ऑयल का कोट चढ़ जाता है किसी मेटल पर। इससे क्या होता है कि एटमॉस्फेरिक कंडीशन जब किसी मेटल को अटैक करती है तो वो कोट सामने आ जाता है। तो मान लीजिए ये कोई मेटल सरफेस है, इस पर एक पतली लेयर चढ़ा दी जाती है, कोट कर दिया जाता है। तो इससे क्या होता है, जब एनवायरमेंटल कंडीशन उस पर अटैक करने आती है तो वो मेटल बच जाता है और उस कोट जो है एक प्रोटेक्शन लेयर का काम कर देता है। तो ये जो कोटिंग है, मेटल की कोटिंग, मेटल पर जो कोट करते हैं वो एनोडिक और कैथोडिक कौन कौन सी है उस पर डिस्कशन करना है। और फिर गैल्वेनाइजिंग प्रोसेस क्या होता है और इलेक्ट्रोप्लेटिंग क्या होती है इसके बारे में बताना है। तो क्वेश्चन ये है स्टूडेंट्स। अब देखते हैं, कोटिंग का तो क्लियर हो गया, कोटिंग समझ में आ गई होगी। To apply a thin layer और film on metal sheet thus to prevent the corrosion of the metal. Metal को कोरोजन से बचाने के लिए कोटिंग का यूज किया जाता है। अब एनोडिक क्या है, एनोडिक कोटिंग का क्या होता है, एनोडिक कोटिंग और कैथोडिक कोटिंग का मतलब क्या होता है। एनोडिक कोटिंग जो कि कोटिंग एज एन एनोड का काम करे, एनोड का काम क्या है, अगर कोटिंग करती है तो वो सेक्रीफाइस होती है। सेक्रीफाइस का मतलब होता है वो अपने आप को सेक्रीफाइस कर देती है कोटिंग और अपने आप का कोरोजन कर देती है, नीचे वाले मेटल को बचा लेती है। That is called the anodic coating. Cathodic coating का मतलब क्या होता है कि वो सरफेस को, जो मेटल का सरफेस है उसको वो एनोड का काम कर रहा है तो उसे कैथोड बना देती है कैथोडिक कोटिंग। तो यहां पर दोनों तरह की कोटिंग को यूज किया जाता है। देखिए एनोडिक कोटिंग क्या होता है, is a type of coating material that utilize the anodizing, anodize कर देती है किसी मेटल को, मेटल पर यूटिलाइज, मेटल की शीट को एनोड होने से बचाती है। Coated metal act as new anode, नया कोटेड मेटल जो होता है वो नए एनोड की तरह से काम करना शुरू कर देता है। टू प्रोवाइड इंक्रीज थिकनेस, ये इसलिए की जाती है कि मेटल की थिकनेस बढ़ जाए, कलर चेंज हो जाए मेटल का, प्रोटेक्शन हो जाए, एल्यूमिनियम का प्रोटेक्शन हो जाए, या फिर किसी और मेटल का कोई और सबस्ट्रेट है उसको बचाने के लिए यह काम किया जाता है। This coating is consist of the oxide film, ये कोटिंग में ऑक्साइड फिल्म चढ़ाई जाती है क्रिएटेड ऑन मेटल, मेटल पर थ्रू इलेक्ट्रोलिसिस, इलेक्ट्रोलिसिस के थ्रू चढ़ाई जाती है with the metal acting as an anode, और इससे मेटल क्या काम करने लगता है, एनोड का काम करने लगता है। दूसरा एग्जांपल क्या है, the anodic coating is the classification of metallic coating. Metallic coating का एग्जांपल है of metal which are anodic to the base metal, जो कि बेस मेटल को पर चढ़ाई जाती है, जो कि एनोडिक का काम करती है। जिंक है, एल्यूमिनियम है and cadmium are example of the anodic coating. अब इसको हम एग्जाम्पल के थ्रू कैसे समझा सकते हैं। देखिए कोई मेटल है, राइट, मान लीजिए आयरन मेटल है। अब इस पर कोई एक पतली लेयर चढ़ा दी जाती है, एक पतली लेयर चढ़ा दी जाती है, ज्यादातर ये ऑक्साइड फिल्म चढ़ा दी जाती है, ऑक्साइड फिल्म, या फिर ऑक्साइड फिल्म ना चढ़ाए, मान लीजिए मैग्नीशियम इस पर अप्लाई कर दिया, पतली बारीक लेयर चढ़ा दी जाती है। अब मैग्नीशियम जैसे ही चढ़ाया, अब ऑक्सीजन इस पर टारगेट करेगा, ठीक है ना। पहले एनोड ये था आयरन, आयरन का ऑक्सीडेशन हो रहा था, अब ये ऑक्सीडेशन रुक जाता है, अब किसका होना शुरू हो जाएगा, मैग्नीशियम ऑक्सीडाइज होना शुरू हो जाएगा, और ये ऑक्सीजन से रिएक्शन करके मैग्नीशियम ऑक्साइड की लेयर बना लेता है और खुद का सेक्रीफाइस कर देता है। इस तरह से इसको कहते हैं एनोडिक कोटिंग, राइट। सेकंड क्या है, कैथोडिक कोटिंग। देखिए कैथोडिक कोटिंग का मतलब क्या होता है, कैथोडिक का मतलब होता है कैथोडिक नेचर, यानी कि पॉजिटिव नेचर। तो cathodic protection involves reverse the flow of current <coughs> between the two dissimilar electrode. Cathodic protection का मतलब क्या होता है कि रिवर्स करंट फ्लो कराया जाता है। देखिए कोई <coughs> दो इलेक्ट्रोड है, एक एनोड का काम कर रहा है और एक कैथोड का काम कर रहा है, तो इसमें अगर हम उल्टी डायरेक्शन में रिवर्स फ्लो कर दें, करंट अगर उल्टी डायरेक्शन में फ्लो कर दे, नेगेटिव से नेगेटिव जोड़ दे, पॉजिटिव से पॉजिटिव टर्मिनल जोड़ दे, तो क्या हो जाएगा, ये जो टर्मिनल है ये क्या हो जाते हैं, अपना रिवर्स एक्शन शुरू कर देते हैं। तो कैथोडिक क्या प्रोटेक्शन क्या होता है, involve the reverse flow of the current into the dissimilar electrode. अलग अलग दो इलेक्ट्रोड है उसमें रिवर्स करंट फ्लो करा देते हैं। The anodic protection involves suppression of anodic reaction by adjusting potential of the more reactive metal. The cathodic protections can be achieved by sacrificial method and impress current method. Impress current method के थ्रू क्या कर देते हैं हम, कोटिंग कर देते हैं। इंप्रेस करंट मेथड मैंने भी बताया था आपको लेक्चर में क्या होता है, उल्टी डायरेक्शन में करंट का फ्लो कर देते हैं, तो इससे क्या होता है, एक मेटल से एक मेटल जो है वो बच जाता है इससे, ठीक है ना। कोटिंग भी इससे, तो cathodic coating involves the coating of metal. Cathodic coating का मतलब क्या होता है, कोटिंग ऑफ the metal है, मेटल पर कोट चढ़ाना होता है, which is cathodic, जो कि कैथोडिक नेचर हो जाती है with respect to the substrate. Substrate का मतलब होता है जो बेस मेटल है, जिस मेटल को हमें बचाना होता है कोरोजन से, और एक जो अप्लाई मेटल होता है जिसकी कोटिंग चढ़ाई जाती है वो कैथोड का काम कर देती है, करना शुरू कर देती है। सबस्ट्रेट को बचा लिया जाता है, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल का काम करती है। Purpose of this type of the coating to protect the substrate from corrosion. Substrate को यानी कि मेन मेटल को कोरोजन से बचाना होता है इन कोरोसिव एनवायरनमेंट, कोरोसिव एनवायरनमेंट से। Accelerated corrosion of the substrate occurs if cathode coating fails to protection the surface substrate. Key points क्या है, दोनों में डिफरेंस क्या है? The key difference between the anodic and cathodic protection is that anodic protection यानी कि एनोडिक कोटिंग का मतलब क्या होता है, सरफेस टू बी प्रोटेक्टेड, यानी कि मेन मेटल को प्रोटेक्ट करना होता है। एक्ट एज एनोड, वो मेन मेटल एनोड का काम करने लगता है, यानी कि एनोड जो कोटिंग चढ़ाई जाती है वो एनोड का काम करती है। Whereas in cathodic protection, cathodic coating में surface to be protected, surface को प्रोटेक्ट करते हैं कोटिंग चढ़ाकर, और वो सरफेस कैसा काम करने लगता है, कैथोड का काम करने लगता है, ठीक है ना। तो ये दोनों कोटिंग हो गई। गैल्वेनाइजिंग प्रोसेस क्या है, गैल्वेनाइजिंग प्रोसेस का मतलब क्या होता है? देखिए गैल्वेनिक सेल आपने पढ़ा होगा, गैल्वेनिक सेल में एक जिंक की रॉड और कॉपर की रॉड, दो डिसिमिलर इलेक्ट्रोड जो है उनके इलेक्ट्रोलाइट के अंदर डीप कर दिए जाते हैं, अलग अलग सेल होते हैं, ठीक है ना, अलग अलग उनके इलेक्ट्रोलाइट में डीप कर देते हैं गैल्वेनिक सेल में। तो इसी तरह से गैल्वेनाइजेशन या गैल्वेनाइजिंग या गैल्वेनाइजेशन जो होता है यही गैल्वेनिक सेल की तरह से होता है। Galvanizing is the process of applying protective layer, एक प्रोटेक्टिव लेयर को अप्लाई किया जाता है जिंक की टू स्टील या फिर आयरन पर टू प्रिवेंट रस्ट, ताकि जंग से बचाया जा सके। The most common method is hot dip galvanizing in which the parts are immersed into in a bath और मोल्टन हॉट ऑफ जिंक। यानी कि गैल्वेनाइजेशन का मतलब क्या होता है कि एक एक्टिव मेटल जिसका पोटेंशियल डिफरेंस ज्यादा होगा, ठीक है ना, उसके इन कंपैरिजन जो कि दूसरा मेटल है, तो इसमें क्या होता है, आयरन मेटल को का कोरोजन रोकना होता है। आयरन मेटल के कोरोजन को रोकने के लिए क्या होता है, इसके ऊपर एक कोटिंग चढ़ा दी जाती है, और वो किसकी चढ़ा दी जाती है, आयरन मेटल है, इस पर कोटिंग चढ़ा दी जाती है किसकी, जिंक की। तो जिंक क्या काम करता है, जिंक अपने आप को कोरोइड कर देता है गैल्वेनाइजेशन में और आयरन को रोक लेता है, ठीक है ना। Galvanization is one of the most widely used method of protecting metal from corrosion. A thinner zinc layer, पतली जिंक की लेयर अप्लाई कर दी जाती है कोटिंग की फॉर्म में थिकर बेस मेटल, नीचे वाले बेस मेटल से, और उसको शील्ड कर दिया जाता है, उसको बचाव कर दिया जाता है फ्रॉम the environment. Disadvantage क्या है, there are protection method such as painting, spray painting, plastic of coating, but these methods have disadvantages. इसके कुछ डिसएडवांटेज भी है। If damage, अगर ये डैमेज हो जाती है लेयर तो नीचे वाला मेटल फिर कोरोजन होना शुरू हो जाता है। Parts of the steel rust, the protective layer falls off, अगर प्रोटेक्टिव लेयर हट जाती है, making these types of the protection not permanent and unreliable. ये परमानेंट और अनरिलायबल नहीं होती। गैल्वेनाइजिंग और गैल्वेनिक प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा। अब आता है इलेक्ट्रोप्लेटिंग। इलेक्ट्रोप्लेटिंग क्या होता है, ठीक है ना। इलेक्ट्रोप्लेटिंग क्या होता है, Electroplating is the application of electrolytic cell. Electroplating एक इलेक्ट्रोलाइटिक सेल की एक खुद की एप्लीकेशन है in which a thin layer of metal, एक मेटल पर थिन लेयर चढ़ाई जाती है, डिपॉजिटेड, वहां से डिपॉजिट होता है इलेक्ट्रिकली कंडक्टिव सरफेस, ठीक है ना। A cell consist of two electrode, एक सेल के अंदर दो इलेक्ट्रोड है कंडक्टर से, यूजुअली मेड ऑफ मेटल, दोनों ही मेटल के बने हुए हैं, which are held apart from each other, दोनों एक दूसरे से अलग होते हैं। एक मेटल से मेटल हटकर कहां चला जाता है, दूसरे मेटल पर चिपक जाता है, उस पर इलेक्ट्रिकल करंट सप्लाई किया जाता है, ठीक है ना। इलेक्ट्रिकल करंट सप्लाई करते हैं हम, इलेक्ट्रिकल करंट सप्लाई करने के बाद में क्या होता है, एक मेटल से इसको इलेक्ट्रोलाइट में डीप कर देते, एक मेटल से दूसरा निकलकर दूसरा मेटल क्या होता है उस पर चिपक जाता है, तो इसको इलेक्ट्रोप्लेटिंग के मेथड कहते हैं, ठीक है ना। Made of metal which are held apart from one another, एक दूसरे से अलग हटाकर रखा जाता है। इलेक्ट्रोड्स are immersed, electrode को इमर्स कर दिया जाता है इलेक्ट्रोलाइट के अंदर और सॉल्यूशन के अंदर करंट फ्लो करा देते हैं। करंट फ्लो कराने के बाद में क्या होता है, एक मेटल से पर दूसरे मेटल की लेयर चढ़ना शुरू हो जाती है। Working when an electrical current is turn on, जैसे इलेक्ट्रिकल करंट टर्न करते हैं positive ions in the electrolyte, positive ion जो इलेक्ट्रोलाइट्स के हैं जैसे कॉपर सल्फेट है, कॉपर और सल्फेट आयंस जो है, यहाँ पर कॉपर आयन भी होंगे सल्फेट आयन भी होंगे, ये पॉजिटिव टर्मिनल है, सपोज ये नेगेटिव टर्मिनल है, ठीक है ना। तो ये क्या होता है, इस पर कॉपर की लेयर चढ़ानी है, तो कॉपर क्या होता है, कॉपर टू पॉजिटिव आयन यहां पर भागना शुरू हो जाते हैं और इस पर लेयर चढ़ाना शुरू कर देते हैं। तो ये इलेक्ट्रोप्लेट का काम है, यानी कि इलेक्ट्रोलाइट से जो पॉजिटिव आयन होते हैं वो नेगेटिव टर्मिनल पर जाकर चिपकना शुरू हो जाते हैं और नेगेटिव आयन जो है वो पॉजिटिव टर्मिनल पर चिपकना शुरू हो जाते हैं। Electrode called the cathode, positive ions are atoms with one electron too few. When they reach the cathode they combine with electrons and lose their positive charge. अब ये यहां पर जाकर क्या होते हैं, देखिए कॉपर यहां पर पहुंचेगा, यह नेगेटिव इलेक्ट्रोड है, ये अपना पॉजिटिव नेचर खो देगा और इस पर चिपक जाएगा। सल्फेट यहां आकर चिपक जाएगा, ये अपना नेगेटिव नेचर खो देगा और इस पर चिपक जाएगा। At the same time negatively charge ions move to the positive electrode, positive electrode की तरफ मूव करेगा, called the anode. Anode and negatively charge ions are atom with one electron too many. When they reach the positive anode, they transfer their electron to it and lose their negative charge. और इस तरह से इन मेटल पर क्या हो जाती है, कोटिंग जम जाती है, यानी कि कोट चढ़ जाता है और ये कोट उस मेटल को बचाता है किससे, कोरोजन होने से। तो क्लियर हो गया होगा स्टूडेंट, गैल्वेनाइजिंग प्रोसेस भी समझ में आ गया होगा, गैल्वेनाइजिंग प्रोसेस क्लियर हो गया होगा आपके। अब इसमें ही एक चीज है, शिप जो है वो वाटर के अंदर प्रेजेंट है, ठीक है ना, वाटर यहां पर प्रेजेंट है वाटर के अंदर, क्योंकि वाटर क्या होगा, H2O। अब ये जो शिप है, मान लीजिए ये एक शिप है, ठीक है ना, जो कि पानी के अंदर तैर रही है। अब ये मान लीजिए कॉपर की बनी हुई है नीचे का बेस सरफेस, या फिर आयरन का बना हुआ या एल्यूमिनियम का बना हुआ है, तो ये वाटर के कांटेक्ट में आएगी, वाटर के कांटेक्ट में आएगी तो ऑक्सीडाइज होगा कॉपर, या फिर आयरन कॉपर, आयरन क्या होगा, ऑक्सीडाइज होगा। तो इसके नीचे जो का जो सरफेस है ये क्या होने लगेगा, कोरॉइड होना शुरू हो जाएगा, कोरॉइड होना शुरू हो जाएगा the bottom surface, ठीक है ना। इसको बचाने के लिए यहां पर क्या हो जाता है, एक बड़े से मैग्नीशियम को कनेक्ट कर दिया जाता है, मैग्नीशियम connected to ship, ship से कनेक्ट कर दिया जाता है। इससे क्या होता है, ये मैग्नीशियम सैक्रिफिशियल एनोड का काम करता है, ठीक है ना। तो magnesium metal attached to base of ship act as sacrificial metal, performed oxidation and stopped corrosion of ship metal, ये जो कि शिप बनी हुई है, ठीक है ना। तो मैग्नीशियम का कोरोजन होने लगता है, it will oxidise और शिप का कोरोजन बच जाता है। तो क्लियर हो गया होगा स्टूडेंट्स ये सारी चीज, और सारे क्वेश्चन के आंसर मैंने आपको इस एक शॉर्ट लेक्चर में पूरी यूनिट को एक्सप्लेन कर दिया। I think आपके समझ में आ गई होगी पूरी यूनिट, क्या क्या चीज़ें पढ़ाई है देख लेते हैं एक बार ध्यान से। देखिए पहला सीमेंट का क्वेश्चन था, सीमेंट के बारे में बताया, कंपोजिशन ऑफ सीमेंट के बारे में बताया, रोटरी किल्न क्या होती है, वो कैसे काम करती है, सीमेंट कैसे बनता है, इसको एक्सप्लेन करा, बहुत ध्यान से समझ लीजिएगा इस चीज़ों को। और सारी केमिकल रिएक्शन को एक्सप्लेन करा, प्रोसेसिंग केमिकल रिएक्शन बताई, सीमेंट क्लिंकर के बारे में बताया, फिर सेटिंग और हार्डनिंग इक्वेशंस क्या होती है सीमेंट की, सीमेंट सेट और हार्ड कैसे हो जाता है उसे एक्सप्लेन करा, राइट। इसकी 5 केमिकल रिएक्शंस थी उसे एक्सप्लेन करा, और इसमें जिप्सम को क्यों ऐड करते हैं ये इंपॉर्टेंट लिए आपको बताया। दूसरा क्वेश्चन, तीसरा, चौथा और पांचवा, ये बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, ये सारे इलेक्ट्रोकेमिकल थ्योरी के बारे में थे और कोरोजन के बारे में थे। तो ये सारे क्वेश्चन बड़े इंपॉर्टेंट है, आएंगे हमेशा एग्जाम में। इलेक्ट्रोकेमिकल कोरोजन क्या होता है इसे एक्सप्लेन करा, रस्टिंग ऑफ आयरन क्या होती है ये बताया, रस्ट क्या होता है मैकेनिज्म को एक्सप्लेन करा रस्टिंग ऑफ आयरन की, ठीक है ना। रस्ट का डायग्राम कैसे होता है, कैसे कैसे आयरन पर कोरोजन होता है, इसका कंप्लीट मैकेनिज्म बताया, एनोड पर क्या होगी रिएक्शन, कैथोड पर क्या रिएक्शन होगी और इसकी ओवरऑल रिएक्शन क्या होगी, फेरस आयन और को फेरिक आयन में कन्वर्जन करके बताया, ऑक्सीजन कैसे इसमें अटैच होती है, ऑक्सीजन एब्जॉर्प्शन कैसे होता है, हाइड्रोजन गैस कैसे बाहर निकलती है, वो सारी चीज़ों को डिक्टेट करा। और फिर कोरोजन को मिनिमाइज कर सकते हैं प्रॉपर डिजाइन करके, वो चीज़ें बताई आपको, ठीक है ना। जिंक रॉड अगर किसी मेटल के किसी पानी के अंदर डालते हैं तो उसका कोरोजन नीचे से स्टार्ट हो जाता है, वो क्यों होता है, वो सारी चीज़ें बताई। और इसके बाद में क्वेश्चन आया था कि एनोडिक और कैथोडिक कोटिंग क्या होती है, इसे बताया, एनोडिक कोटिंग और कैथोडिक कोटिंग क्या होती है। फिर गैल्वेनाइजिंग क्या होता है और इलेक्ट्रोप्लेटिंग क्या होती है, इसका वर्क फंक्शन क्या होता है, ये कैसे कैसे होती है, इन चीज़ों को बताया। शिप जो पानी में ट्रैवल कर रही है उसे कोरोजन से बचाने के लिए उसमें मैग्नीशियम वायर मैग्नीशियम से कनेक्ट कर देते हैं, वो कैसे कैसे इसको शिप को बचाता है, परफॉर्म करता है, सेक्रीफिशियल प्रोटेक्शन का काम करता है ये। फिर कोरोजन क्या होता है, इसमें मिनिमाइज कैसे कर सकते हैं, सेक्रीफिशियल प्रोटेक्शन और इम्प्रेस करंट कैथोडिक प्रोटेक्शन से हम कैसे किसी आयरन पाइपलाइन को सेव कर सकते हैं, बचा सकते हैं, तो सेक्रीफिशियल एनोडिक प्रोटेक्शन क्या है वो बताया। और फिर इम्प्रेस करंट मेथड क्या होता है उसे पूरी कंप्लीटली डिक्टेट किया, तो बहुत ध्यान से आप समझेंगे, इसको तैयार कर लेंगे। और लास्ट में जो था discuss the construction of the lead acid battery, lead acid battery क्या होती है, उसका वर्क फंक्शन क्या होता है, सेकेंडरी स्टोरेज बैटरी क्या होती है, उसका वर्क फंक्शन क्या है, ये सारी चीज़ें इसका डायग्राम को कंप्लीटली एक्सप्लेन करा। चार्जिंग और डिस्चार्जिंग केमिकल रिएक्शंस कैसे कैसे होती है उसे बताया। और फिर लास्ट में application of lead acid battery क्या है, ये सारी चीज़ों का एक्सप्लेन कर दिया। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें इस यूनिट में जो बनते हैं वो सारे आपको कवर अप कर दिए। तो एक completely short term of the lecture में आप पूरी यूनिट को आसानी से तैयार कर सकते हैं। नोट्स ध्यान से बना लीजिए और इस लेक्चर को बहुत ध्यान से आपको देखना है और तैयारी करनी है, पूरा कंप्लीट शॉर्ट लेक्चर। तीसरी यूनिट और यूनिट के इन कंपैरिजन बहुत ही ईजी है, प्रिपेयर करने में आसानी रहेगी, ठीक है ना। सिलेक्टेड क्वेश्चन है वही आते हैं एग्जाम में, तो आप ध्यान से इसको प्रिपेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लेक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है ना, लाइक्स करें। अगर कोई कन्फ्यूज़न है तो आप मैसेज करें, ठीक है ना, कमेंट्स ज़रूर करें। और thanks for watching this lecture.